जय हिंद। आज हम आप लोगों के साथ आरती NCERT का फोर्थ एपिसोड करने जा रहे हैं। इसके अंदर हम आप लोगों के साथ सोल्यूशन चैप्टर के जो एक्सरसाइज के क्वेश्चंस हैं उनको डिस्कस करेंगे और उसमें देखेंगे कौन-कौन से क्वेश्चंस जे डबल ई मेंस या नीट के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। बिना समय खराब किए आइए आरंभ करते हैं। तो ये रहा पहला question, define the term solution, how many types of solution are formed, write briefly about each type with an example. तो जिस सोल्यूशन की यहां पर इस चैप्टर में बात की गई है वो होता है homogeneous mixture of two और मोर कंपोनेंट्स, यानी कि दो कंपोनेंट्स को ऐसा मिलाया जाए कि वो होमोजेनियस हो जाए, वहां पर उनको डिफरेंशिएट करने वाली बाउंड्री न दिखाई दे। जैसे पानी के अंदर जब आप चीनी घोल देते हैं तो शुगर डिसॉल्व हो जाती है, आप शुगर और पानी को अलग-अलग नहीं देख सकते। हेट्रोजेनियस मिक्सचर क्या होता है, अगर पानी में ऑयल मिला देंगे तो आप वहां पर दोनों का बाउंड्री ऑफ सेपरेशन देख सकते हो, आपको दिख जाता है कि पानी के अंदर ऑयल पड़ा हुआ है, दोनों की लेयर अलग-अलग दिखाई देती है। तो यहां पर जिस इस चैप्टर के अंदर जिस सोल्यूशन की बात की गई है वो होमोजेनियस मिक्सचर है। तो कितने टाइप का होता है, तो ऑब्वियसली बात है नौ टाइप का होता है, क्योंकि सोल्यूशन के अंदर सॉल्यूट और सॉल्वेंट होते हैं। तो सॉल्यूट छांटने के भी तीन तरीके हो सकते हैं और सॉल्वेंट छांटने के भी तीन तरीके हो सकते हैं। सॉलिड लिक्विड गैस में से कोई एक फेज छांटेंगे आप, तो अगर आप समझ रहे होंगे तो थ्री सी वन, तीन फेज में से एक फेज छांटनी है, थ्री सी वन, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे थ्री इंटू थ्री, तो टोटल आएंगे नाइन कॉम्बिनेशंस। तो टोटल नौ कॉम्बिनेशंस यहां बनेंगे, जिसकी टेबल NCERT ने बाकायदा टू पॉइंट वन नाम की एक टेबल बना रखी है। तो तीन तरीके से ले सकते हैं और जो सॉल्वेंट है उसके आधार पर इनका नाम रखा हुआ है। तो अगर आपका सॉल्वेंट गैस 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 लिया, बाकी आप चेंज करते रहिए गैस लिक्विड सॉलिड, इनको आप गैस सोल्यूशन बोलोगे। अगर आपका सॉल्वेंट लिक्विड है और सॉल्यूट आप गैस लिक्विड सॉलिड तीन तरीके से ले सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पर आपके पास सॉल्वेंट अगर आपके पास सॉलिड है, लेकिन अगर आप सॉल्यूट जो है वो सॉलिड लिक्विड गैस तीन डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल में लेते हो तो नौ टाइप के कॉम्बिनेशंस बन सकते हैं, जिनके एग्जाम्पल यहाँ पर लिखे हुए हैं। और ये NCERT की टेबल टू पॉइंट वन हम लोगों ने यहाँ पर उठाई है। इसके बाद अन्य क्या क्वेश्चंस हैं वो देख लेते हैं। तो अन्य क्वेश्चंस में ये क्वेश्चन नंबर टू है, ये, ये रहा। Suppose a solid solution is formed between two substances, one whose particle are very large and other whose particles are very small. What kind of solution is this like to be? आपसे बोला सॉलिड solution बनाया, उसमें से अगर एक का साइज बहुत बड़ा हो, सॉलिड मतलब सॉलिड solution के अंदर दो कंपोनेंट हैं, उनमें से एक कंपोनेंट का साइज अगर बहुत बड़ा हो, दूसरे कंपोनेंट का साइज बहुत छोटा हो, तो ये कौन सा सोल्यूशन हुआ, ये पूछा। तो ये सोल्यूशन होता है यहाँ पर इंटरस्टिशियल सोल्यूशन बोलते हैं इसको। सॉलिड सोल्यूशन दो प्रकार के बनते हैं, एक सब्सटीट्यूशनल बनते हैं, जैसा कि जिंक कॉपर कपल होता है, जिंक और कॉपर के साइजेस ऑलमोस्ट सेम से रहते हैं, तो कुछ कुछ जगहों पर जिंक की जगह पर सब्सटीट्यूट करके कॉपर आ जाता है।
इसको बोलते हैं हम लोग सब्सटीट्यूशनल सॉलिड solution. लेकिन यहाँ सवाल में जिस सॉलिड solution की बात की गई है, उन्होंने बोला एक पार्टिकल का साइज बड़ा है, एक का छोटा है, तो क्या होगा? बड़े पार्टिकल पैसे पहले ऐसे ऑर्गेनाइज हो जाएँगे और बीच बीच में जो इंटरस्टिशियल वॉइड्स आएँगे उसमें छोटा पार्टिकल आके सेट हो जाएगा। इसको इंटरस्टिशियल solution बोलते हैं। आयरन कार्बाइड्स, हाइड्राइड्स, इतने सारे एग्जाम्पल इसके अंदर, सारे के सारे कार्बाइड्स और हाइड्राइड्स इस एग्जाम्पल के अंदर आते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर थ्री कह रखा है यहाँ पर, अभी सामान्य क्वेश्चन चल रहे हैं, अभी सिंपल क्वेश्चन हैं जो इनमें से अभी कोई भी जेईई मेंस या नीट के मतलब का नहीं, जब वो आएगा मैं आपको बताऊँगा कौन सा क्वेश्चन हो सकता है वो। Define the term mole fraction, molality, molarity, mass percentage, मालूम है, बड़ी कॉमन सी चीजें हैं, नोट्स वगैरह में पढ़ लेते हैं, थ्योरी में खूब पढ़ लेते हैं आदमी, फिर भी एक बार देख लेते हैं। मोलैलिटी होती है मोल्स पर लीटर, ये रहा मोल्स अपॉन लीटर में, मोल्स होता है weight in gram upon molar mass, और अगर वॉल्यूम लीटर की बजाय मिलीलीटर में हो तो मिलीलीटर को थाउजेंड से डिवाइड करते हैं तब जाके लीटर बनते हैं, वो थाउजेंड ऊपर पहुँच गए। मोलैलिटी होती है moles of solute present in one kilogram of solvent. तो यहाँ पर इसकी जो डेफिनेशन होती है moles of solute present in one kilogram of solvent, तो moles of solute present in one kilogram of solvent, और किलोग्राम ऑफ सॉल्वेंट को अगर ग्राम में दे रखा हो तो ग्राम में दिया होगा तो वही आपको ग्राम में थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा, वो थाउजेंड ऊपर पहुँच जाता है। मोल फ्रैक्शन, मोल फ्रैक्शन क्या चीज होती है? मोल फ्रैक्शन होता है एक चीज के मोल अपॉन टोटल मोल। तो अगर ए और बी का मिक्सचर है, ए के मोल एन ए है, बी के मोल एन बी है, मोल फ्रैक्शन निकालना हो तो ए का मोल फ्रैक्शन हो जाएगा N A upon N A plus N B. Similarly for B. Mass percentage, mass percentage अगर मान लिया जाए दो चीजों का मिक्सचर हो हमारे पास, ए और बी, ए सॉल्वेंट है, बी सॉल्यूट है, इसका मास डब्ल्यू है, इसका मास डब्ल्यू बी है, मास परसेंटेज कैसे निकालते हैं? उसका mass upon total mass into hundred. अगर बी का मास परसेंट निकालना हो तो बी का mass upon total mass into hundred. सामान्य बात थी। अब ये 2.4 देख लीजिए, <clears throat> यहाँ पर आपको कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड दे रखा है लेबोरेटरी में 68% होता है। अगर आपको ओस्टवाल्ड प्रोसेस पी ब्लॉक का याद हो थोड़ा सा, तो ओस्टवाल्ड प्रोसेस के अंदर जब नाइट्रिक एसिड बनकर के आता है तो 68% ही आता है। बाद में उसको डिस्टिलेशन से प्योरीफाई करके उसको बढ़ाते बढ़ाते 98% तक लेकर के जाते हैं। तो ये 68% नाइट्रिक एसिड है, बाय मास है, और इसकी डेंसिटी दे रखी है और आपसे मोलैरिटी पूछी है। वैसे तो लॉन्ग तरीके से कर सकते हैं, लेकिन जब हमें तुरंत करना हो, फटाफट करना हो, तो हम फॉर्मूले का इस्तेमाल कर सकते हैं। फॉर्मूला हमारे पास है, फॉर्मूला होता है X D ten upon molecular weight. यहाँ पर एक्स परसेंटेज बाई वेट होता है, डी डेंसिटी होती है, तो अच्छा रहता है आप इसका इस्तेमाल कर लें। सॉल्व करके आपका आंसर आ गया X D ten upon molecular weight से आपने आंसर निकाल लिया। क्वेश्चन नंबर पाँच पर आते हैं। अगेन वही सोल्यूशन क्वेश्चन <clears throat> है। इस प्रकार के क्वेश्चन कंसंट्रेशन कन्वर्जन के लोग पूछ लेते हैं कॉम्पिटिशन्स वगैरह के अंदर, मतलब छोटे क्वेश्चंस के तौर पर पूछा जा सकता है, तो आप इन क्वेश्चन, इन फॉर्मूले को आप तैयार रखें तो ज्यादा अच्छा रहेगा।
A solution of glucose in water is labeled 10% weight by weight, again 10% by mass दे रखा। What would be the molality, mole fraction of each component of the solution if density ये दे रखा है। अगेन वही मोलरिटी का जो रिलेशन है, मोलरिटी का रिलेशन ये मोलरिटी बराबर X D ten upon molecular weight, again रख दिया हमने यहाँ पर, सब कुछ दे रखा था, मोलरिटी हमारे पास आ गई। अब मोलैरिटी को मोलैलिटी में चेंज करने के लिए हमारे पास रिलेशन है, this is the relation one upon M equal to D by M minus M B upon एक हजार। इस पूरे चैप्टर में बी जो है वो सॉल्यूट के लिए इस्तेमाल होता है, तो सॉल्यूट के लिए इस्तेमाल होता है तो ये मोलर मास ऑफ सॉल्यूट है। सॉल्यूट हमारे पास यहाँ पे ग्लूकोज दे रखा था, तो ग्लूकोज का मोलर मास 180 होता है, सॉल्व कर लिया। ये जो रिलेशंस आप देख रहे हैं ये रिलेशंस बड़े इंपॉर्टेंट हैं, इन रिलेशंस को आप ध्यान रखें। सवाल ऐसे भी पूछा जा सकता है कि मोलैलिटी और मोलैरिटी में इनमें से कौन सा रिलेशन करेक्ट नहीं है, तो आपको थोड़े से रिलेशन ध्यान रखेंगे तो फायदा रहेगा। How many milliliter of 0.1 m HCl are required to react completely with 1 gram mixture of Na2CO3 and NaHCO3 containing equimolar amount of both? ये पहला सवाल है इस एक्सरसाइज का जो जे डबल ई मेंस और नीट दोनों के मतलब का सवाल है। एक अच्छा क्वेश्चन है, ठीक ठाक क्वेश्चन है, तो आपको इस क्वेश्चन को जरूर अपने प्रैक्टिस में रखना चाहिए और ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो NaHCO3 और Na2CO3 का एक ग्राम मिक्सचर दे रखा है और बता रखा है कि उस मिक्सचर के अंदर दोनों के मोल्स बराबर हैं। तो अगर एक ग्राम दे रखा है तो हमने मान लिया यहाँ पर, <clears throat> ये लीजिए, तो मैंने उसमें से x ग्राम मान लिया, मेरे पास NaHCO3 है, तो ऑफकोर्स वन माइनस एक्स ग्राम जो होगा वो Na2CO3 होगा। अब ऐसी परिस्थिति में दोनों के मोल्स बराबर गए हैं तो मोल्स ऑफ NaHCO3 बराबर मोल्स ऑफ Na2CO3, इसके मोल्स हो जाएँगे x अपॉन मोलर मास, इसके मोल्स हो जाएँगे one minus x upon molar mass. Solve करा, x की वैल्यू आ गई पॉइंट फोर फोर टू और यहीं से एनालिसिस हो गया पॉइंट फोर फोर टू तो NaHCO3 है, तो Na2CO3 one में से घटाएँगे, चूँकि टोटल मिक्सचर वन ग्राम दे रखा था पॉइंट फाइव फाइव एट आ गया। अब आपसे पूछ रखा है कि इस मिक्सचर को HCl से न्यूट्रलाइज कराना है, कितना HCl लगेगा, और HCl की मोलरिटी दे रखी है आपको पॉइंट वन एम, क्या करेंगे? तो आपको हमने सबसे अच्छा तरीका मोल्स में सॉल्व करना बड़ा इजी रहेगा। तो मैंने क्या काम किया, पहले मोल्स बना लिए, मोल्स बना लिए तो मोल्स ऑफ NaHCO3 बन गए, तो वेट अपॉन मोलर मास इतने आ गए, moles of NaHCO3 weight upon molar mass, weight में भी ऊपर निकाल चुका हूं, दोनों के मोल्स आ गए। अब केमिकल रिएक्शन लिखिए। वैसे सवाल को अगर आप इक्विवेलेंट से करते हैं तो बहुत जल्दी होता सॉल्व, लेकिन चूँकि अभी मोल कॉन्सेप्ट में चल रहा है तो मोल कॉन्सेप्ट में देख लीजिए। अगर आप लोग इक्विवेलेंट से करना जानते हैं तो बहुत ही इजीली और बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएगा। बहरहाल अब Na2CO3 की टू HCl के साथ रिएक्शन होकर ये बन रहा है, साफ पता चल रहा है कि एक मोल Na2CO3 के साथ दो मोल HCl लग रहे हैं। तो ऑफकोर्स मेरे पास जो यहाँ पर ये हमारे पास मेरे को जो यहाँ पर Na2CO3 के इतने मोल हैं, इसके साथ कितना HCl लगेगा, ऑफकोर्स इसका दुगना लगेगा, तो दुगना HCl, इतने मोल HCl तो इस रिएक्शन में खर्च होने वाले हैं। अब आगे चलिए, अब NaHCO3 के साथ देख लीजिए, NaHCO3 exactly वही, यहाँ पर एक मोल के साथ लगता है एक मोल, तो इतने मोल जो मैंने पीछे निकाले थे ये निकाले हुए मैंने, तो इतने मोल के साथ रिएक्शन करने के लिए इतने ही मोल लगेंगे। तो मेरे को टोटल HCl के कितने मोल खर्च होने वाले हैं रिएक्शन में, तो इतने मोल तो यहाँ ऊपर आए थे, आप देखो इस वाले में 10.5 टू 10 टू माइनस के टू तो यहाँ आए थे और 5.26 यहाँ पे आए थे, तो दोनों को जोड़ दीजिए तो total moles of HCl required दोनों को ऐड कर दिया, मुझे इतने चाहिए। हमको मालूम है मोल्स जो होते हैं वो होता है molarity into volume into ten to the power minus के थ्री, दोनों को इक्वेट कर दिया यहाँ से, मोलैरिटी एचसीएल की पॉइंट वन दे रखी थी, वॉल्यूम आ जाएगा। आप सोच रहे होंगे ये कहाँ से आया, ये मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो मोलैरिटी होती है मोल्स पर लीटर, मोलैरिटी होती है मोल्स पर लीटर, तो अगर आप मोल्स निकालेंगे तो मोल्स हो जाएँगे मोलैरिटी इंटू वॉल्यूम लीटर में, और अगर वॉल्यूम लीटर में ना दे रखा हो, वॉल्यूम अगर मिली लीटर में हो तो कैसे करेंगे, मोल्स निकालना हो तो क्या हो जाएगा, मोलैरिटी इंटू वॉल्यूम मिलीलीटर में अपॉन थाउजेंड करना पड़ेगा, यानी कि ten to the power minus के थ्री, जो कि हमने यहाँ पर इसको इस्तेमाल किया है। मुझे उम्मीद है कि आपको बात समझ में आ गई होगी। अब मैं आपको आगे लेके चलता हूँ और क्वेश्चन नंबर सेवन, ये क्वेश्चन जो पीछे हमने किया अच्छा क्वेश्चन था, पूछा जा सकता है। Question number seven, A solution is obtained by mixing 300 gram of 25% solution and 400 gram of 40% solution by mass. Calculate the mass percentage of the resulting solution. ये भी ठीक-ठाक सवाल है, नीट की परीक्षा में पूछा जा सकता है। एग्जैक्टली ये ये से इसी के पैटर्न पे कुछ पूछा जा सकता है। तो आपसे बोला एक सोल्यूशन है 300 ग्राम का था, उसका 25% मिलाया हमने, और 400 ग्राम का था उसका 40% मिलाया। तो आपको a solution is obtained by mixing 300 gram of 25% solution and 400 gram of 40% solution हमने मिलाया। तो पहले बात तो हमने जो मिलाया 300 ग्राम और 400 ग्राम मिलाया, तो पहले टोटल वेट निकाल लीजिए। वेट ऑफ रिजल्टिंग सोल्यूशन हो गया 300 प्लस 400 बराबर 700 ग्राम। अब उसमें सॉल्यूट कितना है, तो भाई साहब 25% सोल्यूशन मतलब 100 में से 25 ग्राम उसका सॉल्यूट रहा होगा। 40% सोल्यूशन का मतलब 100 में से 40 ग्राम उसमें सॉल्यूट रहा होगा। तो देखते हैं वेट ऑफ सॉल्यूट कितना आ रहा है। तो टोटल मास ऑफ सॉल्यूट, तो 300 ग्राम का 25% सॉल्यूट आ गया और 400 ग्राम का 40% सॉल्यूट आ गया। टोटल वेट ऑफ सॉल्यूट आ गया मेरे पास 235 ग्राम, यानी कि 700 ग्राम में से 235 ग्राम मेरे पास सॉल्यूट है। तो अगर मैं मास परसेंटेज निकालूँगा तो मास परसेंटेज आएगी 235 अपॉन 700 इंटू 100, तो मास परसेंटेज निकल करके आ जाएगी मेरे पास, मास परसेंटेज ऑफ सॉल्यूट यहाँ पर निकल करके मेरे पास आने वाला है। अच्छा क्वेश्चन था ये, थोड़ा लैंग्वेज इसकी घुमावदार है, बाकी क्वेश्चन कठिन तो नहीं है लेकिन लैंग्वेज इसकी थोड़ी ऐसी घुमा देने वाली लैंग्वेज है, तो पूछा जा सकता है, अच्छा सवाल बन सकता है। 2.8 An antifreeze solution is prepared from 222.6 gram of ethylene glycol and 200 gram of water. यहाँ पर बहुत सुंदर मेरे को आपको जो चर्चा है आपके साथ करनी है, सॉल्व तो के आंसर तो आ चुका है लेकिन चर्चा बड़ी सुंदर करनी है, मैं भी आपको थोड़ी देर बताने वाला हूँ। Calculate the molality of the solution. If the density of the solution is इतना, then what shall be the molarity of the solution. अब अगर आप यहाँ पे देखें तो मोलारिटी, मोलालिटी के लिए मैंने क्या काम किया, यहाँ पर वही वेट अपॉन मोलालिटी होता है moles of solute present in 1 KG of solvent, ये होता है। तो यहाँ पर उन्होंने बता रखा था क्वेश्चन में, एक बार दोबारा से क्वेश्चन की लैंग्वेज पढ़ लीजिए। ये बोल रखा था 222.6 ग्राम इथाइलिन ग्लाइकोल को ऐड कर रखा है 200 ग्राम वाटर में। तो ये 222.6 इथाइलिन ग्लाइकोल इसको सॉल्यूट मान लिया और पानी को मान लिया सॉल्वेंट और यहाँ पर रख दिया 222.6 अपॉन 62, ये आ गए मोल, 62 मोलर मास है इथाइलिन ग्लाइकोल का, ये बन गए मोल। डिवाइडेड बाय 200 ग्राम दे रखा था आपको, किसका वजन है ये, सॉल्वेंट का वजन है। अपॉन 1000 करेंगे तभी वो पर किलोग्राम ऑफ सॉल्वेंट बनेगा, वो 1000 चला गया ऊपर। अदरवाइज आप सीधा इस्तेमाल कर सकते हैं। मोलैलिटी का फॉर्मूला सबको पता है, मोलैलिटी का फॉर्मूला होता है डब्ल्यू बी यानी कि वेट ऑफ सॉल्यूट। क्षमा चाहूँगा बीच में फोन आ गया, ये भी जरूरी चीजें हैं और लेक्चर डिस्टर्ब हो गया तो थोड़ा सा इसको आप इग्नोर कीजिएगा। और यहाँ पर डब्ल्यू ए इंटू थाउजेंड ऐसा रहता है, W B M B W A into thousand ऐसा रहता है, ये आ गया यहाँ पर। अब आपने यहाँ पर डब्ल्यू बी रख दिया, ये रहा, इसका मोलर मास 62 रख दिया, डब्ल्यू ए यहाँ पर रख दिया और 1000 करके सॉल्व करके मोलैरिटी, मोलैलिटी आ गई। और अभी भी मैंने आपको मोलैलिटी को मोलैरिटी में चेंज करना सिखाया, मेरे पास रिलेशन है, सॉल्व कर लिया। यहाँ पर सॉल्यूट मेरे पास ग्लाइकॉल था, ये रख लिया 62,000 सॉल्व कर लिया। अब यहाँ पर जो कंफ्यूजन रहता है बच्चों को वो समझिए, उनको कंफ्यूजन रहता है कि सर हमको तो ये बताया जाता है कि सॉल्यूट उसे बोलते हैं जो कम हो और सॉल्वेंट उसे बोलते हैं जो ज्यादा हो। हमेशा ये बताया जाता है कि सॉल्यूट उसे बोला जाता है जो कम हो और सॉल्वेंट उसे बताया जाता है जो ज्यादा हो अमाउंट में। तो आप यहाँ पर इस प्रकार के क्वेश्चंस में आप अगर देखें तो जो कंपैरिजन है कम और ज्यादा का, वो अगर बेहतर रहेगा अगर आप वेट की जगह पर अगर मोल से करें। सॉल्यूट उसे बोलते हैं जिसका अमाउंट ज्यादा हो, तो जब हम अमाउंट की बात करते हैं तो बेहतर होगा कि आप ग्राम के बजाय मोल्स में चेक करें, ज्यादा अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। अब यहाँ पर देखिए ना, आप फिर से समझिए मेरा कंसर्न क्या है। सॉल्व तो हो गया, सॉल्व करने में क्या दिक्कत है, ऐसे सोल्यूशन तो मिल ही जाएँगे। तो फिर आरती NCERT का करने का क्या फायदा है? आरती NCERT इसलिए किया जा रहा है ताकि इन क्वेश्चंस को मैं आपको अपने हिसाब से दिखा सकूँ कि इन क्वेश्चंस को देखने का नजरिया ये होना चाहिए। अदरवाइज कोई भी व्यक्ति सोच सकता है जी 222.6 ग्राम तो आपने इथाइलिन ग्लाइकोल लिया और 200 ग्राम आपने वाटर लिया, तो सर फिर जो चीज ज्यादा होती है उसको तो सॉल्वेंट बोलते हैं, तो इथाइलिन ग्लाइकोल को यहाँ पर सॉल्वेंट बोलना चाहिए। मोल्स में चेक करना है, वेट में नहीं। मोल्स में चेक करिए, आइए चलिए मोल्स में चेक करिए, ये रहा। तो इथाइलिन ग्लाइकोल के मोल्स निकाले गए, देखो 222.6 डिवाइडेड बाय 62, 3.6 मोल आए। जबकि पानी के आपने जब मोल्स निकाले तो 200 अपॉन 18 किया, 11.11 आए, और आपको दिख रहा होगा ये बहुत ज्यादा है 11.11 3.6 के मुकाबले। और इसीलिए मैंने इसको यहाँ पर, इसलिए मैंने इसको यहाँ पर सॉल्वेंट कंसीडर किया है। ये बहुत जरूरी बात थी जो उस क्वेश्चन के साथ एडिशनल हम लोगों को जरूर देखनी चाहिए। आगे चलते हैं, अब ये रहा 2.9 A sample of drinking water was found to be severely uh, contaminated with chloroform CHCl3 supposed to be carcinogen, मतलब ये कैंसर कारक है। The level of contamination was 15 ppm by mass, express in by mass में एक्सप्रेस करना है और मोलैलिटी और आपसे सब चीजें पूछ ली है। ये क्वेश्चन इलेवंथ और ट्वेल्थ दोनों की NCERT में दे रखा है। इलेवंथ में ये फर्स्ट चैप्टर के अंदर दे रखा है और ट्वेल्थ में ये सोल्यूशन चैप्टर के अंदर दे रखा है। अमूमन जो पीपीएम कंसंट्रेशन है उसे कब एक्सप्रेस करते हैं? पीपीएम कंसंट्रेशन को एक्सप्रेस करते हैं तब जब सोल्यूशन बहुत ज्यादा डाइल्यूटेड हो। डाइल्यूटेड सोल्यूशन को एक्सप्रेस करने की एक टर्म है पीपीएम, पार्ट्स पर मिलियन। एक मिलियन में कितने सॉल्यूट के पार्टिकल्स मौजूद हैं ये देखना। क्योंकि सोल्यूशन बहुत ज्यादा डाइल्यूटेड होता है तो 10 एम एल 20 एम एल में तो सॉल्यूट के पार्टिकल रिकॉग्नाइज ही नहीं होते, इसलिए एक मिलियन में रिकॉग्नाइज कर रहे होते हैं कि एक मिलियन के अंदर कितने पार्ट मौजूद है ताकि दिख जाए सिग्निफिकेंटली सॉल्यूट, इसलिए पीपीएम का इस्तेमाल किया जाता है। तो पीपीएम के क्वेश्चंस करते समय पहले से दिमाग में रखें कि सोल्यूशन तो डाइल्यूटेड होगा। डाइल्यूटेड सोल्यूशन मतलब अगर एक्वस सोल्यूशन की बात करूं तो उसकी डेंसिटी वन रहने वाली है। डेंसिटी वन रहने वाली का मतलब उसकी मोलैलिटी और मोलैरिटी बराबर आने वाली है, छोटा एम बड़ा एम बराबर आने वाला है। मतलब अगर इस सवाल के अंदर मुझसे बोल दिया जाता मोलैलिटी के बजाय मोलैरिटी भी पूछ लिया जाता तो मैं इक्वल बताता, क्योंकि सोल्यूशन बहुत ज्यादा डाइल्यूटेड है। अब आप यहाँ पे देखो 15 पीपीएम का मतलब क्या होता है? 15 पीपीएम का मतलब होता है 15 gram chloroform in 10 to the power six, यानी कि एक मिलियन ग्राम सॉल्वेंट में या सोल्यूशन कुछ भी बोल सकते हैं, क्योंकि सोल्यूशन डाइल्यूटेड है तो सॉल्वेंट या सोल्यूशन कुछ भी पढ़ा जा सकता है। अब मास परसेंटेज ऑफ क्लोरोफॉर्म निकाल लीजिए, कैसा होगा? 15 ग्राम है, टोटल सोल्यूशन का वजन कितना है? 10 to the power six gram, और परसेंटेज निकालना हो तो आपको यहां पर 100 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इंटू हंड्रेड करना पड़ेगा। <clears throat> तो मास परसेंट क्लोरोफॉर्म पंद्रह, ten to the power six into hundred करना पड़ेगा मास परसेंटेज निकालने के लिए। तो परसेंटेज बाय मास कितना हो जाएगा? Ten to the power six, दो घट जाएंगे यहाँ पर, थोड़ा सा कैलकुलेशन गड़बड़ लिखा हुआ है, छह में दो चले जाएंगे, माइनस के चार परसेंट यहाँ पर आ जाएगा। अब अगर आपसे कोई मोलैलिटी पूछ ले तो मोलैलिटी कैसे निकालेंगे? तो मोलैलिटी निकालने के लिए मोलैलिटी होता है weight in gram upon molar mass, तो 15 ग्राम है यहाँ पर, मोलर मास होता है one one nine point five, chloroform का निकालेंगे one one nine point five, W A कितने ग्राम था हमारे पास? Ten to the power six gram, solution बोल दीजिए, सॉल्वेंट बोल दीजिए, ten to the power six रखेंगे इंटू थाउजेंड करेंगे तो आपके पास ये आ जाएगा छह, सॉल्व करेंगे इतनी वैल्यू आ जाएगी। अब यहां पर अगर आप देखें what role does the molecular interaction play in the solution of alcohol and water, पूछ रहा है अल्कोहल को पानी में डिसॉल्व कर लिया जाए तो जो सोल्यूशन बन करके आता है उस सोल्यूशन के अंदर वो सोल्यूशन बनाने के लिए कौन सा इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जिम्मेदार है? बहुत आसान है, ये इलेवंथ पे पढ़ लिया जाता है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग ऑब्वियस सी बात है, अल्कोहल और इनके दोनों के अंदर ओ एच ओ एच होता है, इनके बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो जाएगी, इसको बोलते हैं intramolecular hydrogen, intermolecular hydrogen bonding यहाँ पर हो जाएगी।
इस जगह पर रहने वाली है। इंटर मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग यहाँ पे जिम्मेदार है, जो दो अलग अलग मॉलिक्यूल्स के बीच में लगती है। आगे चलते हैं। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन दे रखा है, उसको देख, क्वेश्चन को देख लेते हैं पहले। और क्वेश्चन क्या है, तो थोड़ा सा इस क्वेश्चन की तरफ आते हैं। देखो ये रहा question, why do gases always tend to be less soluble in liquids as the temperature is raised. ये बोला टेम्परेचर बढ़ाने पर गैसेस की सॉल्युबिलिटी सॉल्वेंट के अंदर कम क्यों हो जाती है, यानी कि हेनरीज लॉ पे आकर के अब बात आने वाली है। तो सॉल्युबिलिटी ऑफ गैस, जब गैस को लिक्विड में घोलते हैं तो सॉल्यूशन बनता है, साथ में हीट निकलती है, फिनोमेना होता है एक्सोथर्मिक। और ली चैटलियर प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग हमको पता है कि एक्सोथर्मिक फिनोमेना में अगर आप टेम्परेचर रेज करते हैं तो इक्विलिब्रियम बैकवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट होता है। फॉरवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट करने के लिए आपको टेम्परेचर कम करना पड़ेगा। तो लिख रखा है यहाँ पर dissolution of gas in liquid exothermic process है। According to Le Chatelier principle in exothermic reaction when temperature is raised equilibrium shifts in backward, पीछे की तरफ चला जाता है। So solubility of gas decreases when temperature is raised. दूसरा लिख रखा है हेनरीज लॉ बता दीजिए क्या है। हेनरीज लॉ आपको मालूम है, हेनरीज लॉ है प्रेशर बढ़ाएँगे तो गैस की सॉल्युबिलिटी बढ़ती है। अगर आपको किसी गैस की सॉल्युबिलिटी बढ़ानी है किसी फिक्स्ड अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट में कांस्टेंट टेम्परेचर पर, तो आप प्रेशर बढ़ाइए, और उसको भी आप यहीं से देख सकते हैं, ली चैटलियर प्रिंसिपल इस पर लगा करके देख सकते हैं। ली चैटलियर प्रिंसिपल लगाएँगे, ली चैटलियर प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग ये इक्विलिब्रियम फॉरवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट होएगा। तो हेनरी लॉ स्टेट करने के लिए कहा था, तो हेनरी लॉ का स्टेटमेंट ये रहा, ऊपर लिख दिया गया ये रहा हेनरी लॉ का स्टेटमेंट, ये रहा, ये रहा। Amount of gas dissolved in a definite amount of liquid at constant, ये थोड़ा ठीक कर लेते हैं, थोड़ा कट रहा था यहाँ पर, अब देख लीजिए। Amount of gas dissolved in a definite amount of liquid at constant temperature is directly proportional to the pressure of gas applied. तो P gas directly proportional to mole fraction of gas, जितना ज्यादा प्रेशर बढ़ाएँगे उतनी ज्यादा गैस डिसॉल्व होगी। प्रोपोर्शनल का साइन हटाना हो तो यहाँ पर हेनरीज कांस्टेंट लगाते हैं और हेनरीज कांस्टेंट के एच रहता है। तो के एच की जो यूनिट की अगर हम बात करें तो मोल फ्रैक्शन की तो कोई यूनिट होती नहीं है, तो जो प्रेशर की यूनिट होगी एग्जैक्टली वो यूनिट यहाँ पर मोल फ्रैक्शन की, हेनरीज कांस्टेंट की रहने वाली है। इसके एप्लीकेशंस भी कहा है, एप्लीकेशन हेनरीज लॉ के बहुत सारे होते हैं। आपको पता चल गया है कि गैस की सॉल्युबिलिटी अगर आपको बढ़ानी है तो गैस की सॉल्युबिलिटी बढ़ाने के दो तरीके हैं। नंबर वन, टेम्परेचर कम रखें, नंबर टू, प्रेशर हाई रखें। तो जो सोडा वाटर की जो बॉटल्स आती हैं, कोक, पेप्सी, जितनी भी आप चीजें पीते हैं, इन सब के अंदर जब सी ओ टू को, जब उन बॉटल्स को पैक किया तो उनमें सी ओ टू की हाई कंसंट्रेशन रखते हैं, हाई प्रेशर पर सी ओ टू उसके अंदर डिसॉल्व कराई जाती है और टेम्परेचर कम रखना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि आपकी कोल्ड ड्रिंक का टेस्ट बरकरार रहे तो आप अपनी कोल्ड ड्रिंक को फ्रिज में रखें ताकि उसके अंदर लो टेम्परेचर पर गैस घुली हुई रहे। अगर सारी की सारी गैस बाहर निकल जाएगी तो फिर कोल्ड ड्रिंक पीने में आनंद नहीं आता, आपको मालूम है। इसके अलावा और क्या-क्या इस्तेमाल हो सकते हैं, क्या-क्या यूजेस हो सकते हैं, तो क्वेश्चन आपको करने के लिए मिलता है कि डीप सी डाइवर्स जो होते हैं, यानी कि, जो समुद्री गोताखोर होते हैं, उनके जो ऑक्सीजन के सिलेंडर होते हैं, उसके अंदर हीलियम गैस को इंट्रोड्यूस कर दिया जाता है। इसके अतिरिक्त अगर आप <clears throat> और देखेंगे तो जो समुद्र के अंदर जो मछलियाँ रहती हैं, एक्वेटिक स्पीशीज बोलते हैं, वो गर्मियों के दिनों में ऊपर सरफेस पर मछलियाँ नहीं मिलती हैं, काफी अंदर चली जाती हैं। उसका कारण ये चूँकि वो लोग भी ऑक्सीजन इनहेल करते हैं। ऑक्सीजन इनहेल करने के लिए ऑक्सीजन घुली हुई वहाँ पर होनी चाहिए, डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन होनी चाहिए। रेस्पिरेशन में हम लोग भी O2 use करते हैं, वो मछलियाँ भी O2 use करती हैं। हम लोग तो O2 normal use करते हैं जो एनवायरनमेंट में मौजूद है गैसियस फॉर्म में। वो पानी के अंदर जो घुली हुई ऑक्सीजन होती है उसको इस्तेमाल करते हैं। तो जब टेम्परेचर गर्मियों के दिनों में अपर सरफेस पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, अपर सरफेस पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, तो जो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन होती है वो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन की मात्रा वहाँ पर कम होती है, चूँकि हमने भी पढ़ा गैस की सॉल्युबिलिटी हायर टेम्परेचर पर कम हो जाती है। तो इसलिए वो लोग अंदर नीचे की तरफ चली जाती हैं, समुद्र की गहराई में चली जाती हैं। वहाँ पर दो फायदे होते हैं। पहला फायदा ये होता है कि वहाँ टेम्परेचर होता है कम, दूसरा फायदा होता है प्रेशर होता है ज़्यादा। तो दोनों ही कंडीशंस वहाँ पर गैस की सॉल्युबिलिटी को बढ़ाती हैं, यानी कि O2 की मात्रा अपर सरफेस से ज़्यादा अब नीचे मिलने लगती है और वो आराम से सांस वगैरह लेने में उनको कोई दिक्कत नहीं होती है। तो यहाँ पर कुछ एप्लीकेशंस यहाँ पर ये लिख दिए गए हैं, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और ये आपके काम के हैं। तो मैं पढ़ भी देता हूँ एक बार आपके लिए। As the partial pressure of oxygen in air is high in lungs it combines with haemoglobin. हमारे लंग्स के अंदर बहुत ज्यादा ऑक्सीजन का प्रेशर रहता है, तो इसलिए हमारा जो ब्लड है उसके अंदर ऑक्सीजन आराम से डिसॉल्व हो जाती है। कारण ये है क्योंकि हाई प्रेशर पर गैस की सॉल्युबिलिटी ज्यादा होती है, बात यहाँ पे बोली गई है। As the partial pressure of oxygen in air is high in lungs it combines with haemoglobin to form oxy haemoglobin. फिर ये आगे टिश्यूज में जाता है, टिश्यूज में वहाँ पर होता है प्रेशर लो, क्योंकि टिश्यूज में चल रहा होता है कंबशन ग्लूकोज का, वो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर वहाँ पे कंबशन चल रही होती है, कंबशन चल रही होती है तो वहाँ पर ऑक्सीजन के लगातार खपत हो रही होती है, तो ऑक्सीजन का वहाँ पर प्रेशर रहता है कम, तो कम प्रेशर पर गैस की सॉल्युबिलिटी कम होती है, तो ऑक्सी हीमोग्लोबिन में से ऑक्सीजन निकल करके आराम से रिलीज हो जाती है, ये बात यहाँ पर बताई गई है। फिर आगे बता रखा at high altitude the partial pressure of oxygen is less. ऊपर अगर आप कहीं पहाड़ वहाड़ पे चले जाएँ तो वहाँ पे पार्शियल प्रेशर आपको कम मिलेगा। इस वजह से क्या होता है कि ऑक्सीजन की पूरी, चूँकि ऑक्सीजन का प्रेशर कम होता है तो जब हम इनहेल करते हैं तो वहाँ पर भी ऑक्सीजन का प्रेशर ज्यादा आ नहीं पाता, क्योंकि जो ऑक्सीजन आप इनहेल कर, जो एयर आप इनहेल कर रहे हैं उसके अंदर O2 की मात्रा कम है, तो हीमोग्लोबिन के साथ घुलने वाली ऑक्सीजन की मात्रा भी कम हो जाएगी, क्योंकि ऑक्सीजन का प्रेशर ही कम है तो वो अच्छे से हीमोग्लोबिन में मिक्स नहीं हो पाएगी। तो उससे क्या होता है, एक एनॉक्सिया नाम की बीमारी होती है। तो उस एनॉक्सिया नाम की मतलब आदमी को जो लिख रखा है यहाँ पर, this means that the lesser quantity of oxygen will be inhaled, come oxygen शरीर के अंदर जाएगी। This will lead to low concentration of oxygen in the blood and tissues of the people living under the prevailing condition. They will be faced with breathing problems, उनको सांस लेने में परेशानी होगी। इसको अपन लोग बोलते हैं एनॉक्सिया।
तो ये सब इसके यूजेस में आते हैं, यहाँ पर एप्लीकेशंस में, हेनरीज लॉ के एप्लीकेशंस में आते हैं। चौदहवां सवाल, what is meant by positive and negative deviation from Raoult's law? Delta H के साइन क्या होंगे पॉजिटिव नेगेटिव डेविएशन के अंदर? तो आइए इसको एक बार देख लेते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव डेविएशन के साइन क्या रहते हैं। आइडिया मैंने यहाँ पर ये लिखे हुए क्लास नोट्स ही हैं जो बच्चों को बताए जाते हैं, तो वही क्लास नोट्स मैं आपके सामने यहाँ पर एक बार आपको दोबारा सुना देता हूँ। तो आप इन क्लास नोट्स को देख सकते हैं। आइडियल सोल्यूशन में क्या होता है? आइडियल सोल्यूशन में जब हम दो कंपोनेंट्स को मिलाते हैं, मिलाने के बाद वो जो सोल्यूशन होता है तो वो राउल्ट लॉ फॉलो कर रहा होता है हर कंपोजिशन पर, यानी कि उसमें P S equal to P naught X A plus P naught B X भी चल रहा होता है। डेल्टा एच मिक्सिंग की वैल्यू जीरो होती है, मतलब अगर आप दो चीजों को मिलाएँगे, अगर एक सोल्यूशन का टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस है, दूसरे का टेम्परेचर भी 25 डिग्री सेल्सियस, तो मिक्सिंग के बाद न तो हीट रिलीज होती है न एब्जॉर्ब होती है। रिलेशन अगर आप देखेंगे, दोनों को मिक्स करेंगे तो टेम्परेचर पहले भी 25 था, मिलाने के बाद भी 25 रहता है। ये डेल्टा एच मिक्सिंग का साइन है। और डेल्टा वी मिक्सिंग का जो साइन होता है, डेल्टा वी मिक्सिंग जीरो रहता है। मतलब अगर आप 10 मिलीलीटर में 10 मिलीलीटर मिलाएँगे तो रिजल्टिंग सोल्यूशन 20 मिलीलीटर मिलेगा, ना तो कम 19 मिलीलीटर भी नहीं मिलेगा, ना ज्यादा 21 मिलीलीटर भी आपको नहीं मिलेगा। ये होता है आइडियल कंडीशन में। सब आपने नोट्स वोट्स में पढ़ रखा है, वो सब यहाँ पर ज्यादा डिस्कशन करने की आवश्यकता नहीं है। इस प्रकार के ग्राफ वगैरह हम लोग पढ़ते हैं। लेकिन जब हम नॉन आइडियल सोल्यूशन की बात करते हैं तो नॉन आइडियल सोल्यूशन के अंदर सवाल में नॉन आइडियल सोल्यूशन पूछ रखा है। अब डेविएट करेगा तो डेविएट करेगा तो क्या होगा? डेविएट करने पर चीजें दो हो सकती हैं, या तो पॉजिटिवली डेविएट करे, यानी कि जो जो चीजें हम सोच रहे हैं जीरो आनी चाहिए, सारा का सारा डेटा जीरो से ज्यादा आना शुरू हो जाए, उसको अपन पॉजिटिव डेविएशन बोलते हैं। तो पॉजिटिव डेविएशन के अंदर क्या होता है, सारी की सारी चीजें हमारी को अपनी एक्सपेक्टेड वैल्यू से बहुत बड़ी मिलती हैं। तो नॉन आइडियल सोल्यूशन में जो पॉजिटिव डेविएशन होता है, फिलहाल तो क्वेश्चन में सिर्फ डेल्टा एच का साइन पूछा है, तो डेल्टा एच का साइन ऑब्वियस सी बात है ग्रेटर देन जीरो होगा, लेकिन आप फिर भी कुछ चीजें देख लें, हर चीज अपनी एक्सपेक्टेड वैल्यू से ज्यादा मिलेगी। पीएस की value greater than P naught X plus P naught B X भी मिलेगी, डेल्टा वी मिक्सिंग की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो मिलेगी। ये जो ग्राफ भी आप देख रहे हैं, ये जो ग्राफ ऑर्डिनरी कंडीशन के ग्राफ थे, ऑर्डिनरी कंडीशन के जो ग्राफ थे वो ऐसे थे, वो सिंपल ऐसे आ रहे वाले थे, ऑर्डिनरी कंडीशन के ग्राफ ये थे, लेकिन आपको सारी की सारी वैल्यू अपनी एक्सपेक्टेड वैल्यू से आगे मिल रही है। आप देख रहे होंगे ऊपर की तरफ को, ये ऊपर की तरफ को सारी की सारी वैल्यू अपनी एक्सपेक्टेड वैल्यू से आपको बड़ी मिल रही है। ये हुआ पॉजिटिव डेविएशन। नेगेटिव डेविएशन में ऑफ कोर्स नेगेटिव डेविएशन में जो वैल्यूज मिलेंगी अपनी एक्सपेक्टेड वैल्यू से कैसी मिलेंगी आपको, कम मिलेंगी। तो नेगेटिव डेविएशन में सारी की सारी चीजें कम होती हैं और अपनी एक्सपेक्टेड वैल्यू से कम मिलती हैं। तो यहाँ पे आपसे फिलहाल तो क्वेश्चन में सिर्फ डेल्टा एच का साइन पूछा हुआ है, तो ऑब्वियस सी बात है डेल्टा एच मिक्सिंग जो जाने वाला है वो लेस देन जीरो जाने वाला है, delta V mixing less than zero जाने वाला है, पी एस जो है वो less than P naught A X A plus P naught B X भी जाने वाला है। और जब आप यहाँ पर ग्राफ बनाएँगे तो ग्राफ में भी ये सब चीजें अपनी एक्सपेक्टेड वैल्यू से नीचे की तरफ, नीचे की तरफ, नीचे की तरफ ये मिलेंगी, जैसा कि उस क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया था।
अब क्वेश्चन नंबर पंद्रह देख लीजिए। An aqueous solution of 2% non-volatile solute exerts a pressure of 1.004 bar the normal at the normal boiling point of the solvent. What is the molar mass of solute? यहाँ पर जो राउल्ट का लॉ है, राउल्ट के लॉ में बड़ी भ्रांतियाँ हैं। मैं आपको राउल्ट के लॉ के बारे में कुछ बताना चाहूँगा। आप जब राउल्ट के लॉ के क्वेश्चंस बना रहे होते हैं, राउल्ट के लॉ के, खासतौर पर सेकंड के, राउल्ट सेकंड लॉ के क्वेश्चन बना रहे होते हैं, तो अलग-अलग जगहों पर अलग चीजें आपको मिलेंगी। जैसे इस लॉ को P naught A minus P S upon P naught A equal to X B, main law तो यह है जिसको कि आप N B upon N A plus N B लिखते हैं। मूल रूप से तो ये लॉ ये है। फिर इसको मॉडिफाइड कर देते हैं तो उसका मॉडिफाइड वर्जन आता है कि ये, और वो आता है यहाँ पर W B M B W A M A, ये आता है वर्जन। इसी का एक और वर्जन आता है निकल करके, वो आता है ये P naught A minus P S upon P S, और वो रहता है W B M B W A M A. तो बच्चे को इतना कंफ्यूजन रहता है कि मेरा कभी आंसर इस फॉर्मूले से आता है, कभी मेरा आंसर इस फॉर्मूले से आता है, और कभी मेरा आंसर इस फॉर्मूले से आता है। तो क्वेश्चन कंस्ट्रक्शन करने वालों ने भी ऐसे ही कर रखा है, कभी किसी से आंसर आ रहा है, कभी किसी से, कभी किसी से। वरना अगर आप देखा जाए तो है बड़ी सामान्य सी चीज। अगर आप यहाँ पर वैल्यूज रखेंगे तो कोई भी वैल्यू आदमी प्लेस करके पता है एक दो तीन चार पांच छह, छह वेरिएबल है, छह में से पांच की वैल्यू दे दूँगा, छठा निकलवा लूँगा, इजी तो है। लेकिन कुछ चीजें ध्यान रखनी है, वो सारी की सारी चीजें मैं आपको यहाँ सुना रहा हूं, उसको ध्यान रखिए। अगर सोल्यूशन डाइल्यूटेड नहीं है तो नॉन डाइल्यूटेड सोल्यूशन में आप हमेशा से लगाया करें। अगर सोल्यूशन डाइल्यूटेड नहीं है, अब सर मुझे कैसे पता चलेगा कि डाइल्यूटेड है कि नहीं है? एक तो होता है एक्सपीरियंस के क्वेश्चन कर करके एक्सपीरियंस हो गया, नहीं तो आंसर निकालने के बाद चेक कर लें, पहले पूरा सॉल्व कर लें, सॉल्व करने के बाद मोल्स चेक कर लें कि क्या Na plus N B की वैल्यू आप Na के बराबर लिख पा रहे हो। जैसे कोई 10 plus ten to the power minus के टू कहेगा तो ऑब्वियसली बात है 10 लिख देंगे इसको अप्रोक्सीमेटली। लेकिन अगर कोई मुझसे कहेगा 10 प्लस पॉइंट थ्री तो उसको 10.3 लिखूँगा मैं, इसको अप्रोक्सीमेटली 10 नहीं लिखूँगा मैं। तो क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद पहले आप ये चेक कर लें कि जो Na plus N B है, क्या मैं Na plus N B की जगह सिर्फ Na लिख पा रहा हूं कि नहीं। तो अगर आपको पहले से आभास हो जाए तो ठीक, नहीं हो तो क्वेश्चन करने के बाद एक बार चेक कर लें कि Na plus N B की जगह मैं क्या Na लिख सकता हूं, क्या वो उतना छोटा है। तो आप लगभग 10 to the power minus two या इससे और नीचे की वैल्यूज को आप नेग्लेक्ट करके लिख सकते हैं। 10 to the power minus के टू, टेन माइनस के थ्री, माइनस के फोर, इस ऑर्डर की चीजों को तो नेग्लेक्ट कर सकते हैं। Point one, point two, point three, point four, point six, इनको नेग्लेक्ट न किया करें, पहली चीज।
अब ये मैंने आपको बता दिया कि इसका इस्तेमाल कब करना है। मैंने आपको बता दिया इसका इस्तेमाल करना है आप लोगों ने नॉन डायल्यूटेड सोल्यूशन में। अब डायल्यूटेड सोल्यूशन में आप इसी का इस्तेमाल किया करें। अब डायल्यूटेड सोल्यूशन में भी अगर कोई आपसे पूछे कि predict the molar mass of solute, तो मोलर मास ऑफ सॉल्यूट का जो करेक्ट रिजल्ट आता है निकल करके वो इस फॉर्मूले से आता है, यानी कि जब हम नीचे पीएस रखते हैं तो अगर किसी सवाल में मोलर मास ऑफ सॉल्यूट पूछा हुआ है तो आप इससे निकाला करें, इससे जो डेटा निकल करके आता है वो एक्चुअल डेटा से काफी रिजेंबल करता है, बहुत आसपास का होता है, ज्यादा अंतर नहीं होता। आंसर तो उससे भी आएगा लेकिन थोड़ा सा फ्लक्चुएट कर सकता है, लेकिन इससे एकदम परफेक्ट आंसर निकल करके आएगा। तो मोलर मास ऑफ सॉल्यूट निकालने के लिए कहा जाए तो उसका प्रयोग किया करें, अन्य परिस्थितियों में इसका प्रयोग किया करें। इसमें और मॉडिफाई कर सकते हैं, देखो उस वाले फॉर्मूले को और क्या मॉडिफिकेशन हो सकती है वो देख लीजिए। मैं अब आपको उस वाले फॉर्मूले मॉडिफिकेशन करके दिखा रहा हूं, इसको नहीं, इसको हटाते हैं। आप इसको ऊपर नीचे थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इधर भी और इधर भी। अब अगर आप इसको देखेंगे तो ये W B, M B, W A और थाउजेंड, ये फॉर्मूला बन गया यहाँ पर मोलैलिटी का। ये हो गया मोलैलिटी एम ए अपॉन एक हजार, फॉर्मूला ये बन सकता है। अब डिपेंड अपॉन द सिचुएशन आप इसको चेंज करते रहे और क्वेश्चन को सॉल्व करते रहे। NCERT ने बहुत जगहों पर ऐसा किया है जहां पर कंसंट्रेटेड और डाइल्यूटेड सोल्यूशन का डिफरेंस रखा है, कहीं पर मोलर मास ऑफ सॉल्यूट पूछ लिया, तो अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग उत्तर आ रहे हैं। तो देखो इस क्वेश्चन के अंदर ये टू परसेंट दे रखा था, यानी कि दो ग्राम सॉल्यूट हंड्रेड ग्राम सोल्यूशन के अंदर था। अगर मैं सॉल्वेंट का वेट निकालूंगा, दो ग्राम सॉल्यूट हंड्रेड ग्राम सोल्यूशन में, यानी कि नाइनटी एट ग्राम हो गया, सौ में से सॉल्यूट घटाऊंगा तो सॉल्वेंट का वजन आ जाएगा। ऐसे दिखाई दे रहा है सोल्यूशन डाइल्यूटेड है। पहली चीज सवाल के अंदर पूछा गया मुझसे मोलर मास ऑफ सॉल्यूट, तो मैं ये वाला नीचे पीएस रख के सॉल्व करूंगा तो मुझे ज्यादा अप्रोप्रिएट आंसर मिलेगा। मैंने यहां पर इसको रखा, वैल्यूज पुट करी, अब पुट करके यहां पर मेरे पास आंसर आ गया। वन एटीएम नॉर्मल प्रेशर होता है, एक्सटर्नल प्रेशर, चूंकि नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट बोला है इसका मतलब एक्सटर्नल प्रेशर वन एटीएम लेना है, लेकिन वन एटीएम तो नहीं दे रखा, क्वेश्चन बार में सॉल्व करना है, तो वन एटीएम में यहाँ पर वन पॉइंट जीरो वन थ्री बार होते हैं, तो वन पॉइंट जीरो वन थ्री बार रख करके सॉल्व करके इसका आंसर निकाला गया है। मैं आपको फिर कह रहा हूं, आप इसको दिखने में लगेगा एकदम सामान्य सा है, एकदम इजी नहीं है ये। ये अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, पेपर में आ सकता है एग्जाम में सॉल्व करने के लिए, और होगा नहीं सॉल्व। अगर ये नीट के और जे डबल ई मेंस के परीक्षा में आ जाए तो, और आसपास के अगर आंसर दे रखे हो तो आंसर निकलेगा नहीं, अगर आपको ये बातें नहीं पता होंगी जो मैंने अभी अभी आपके साथ इस जगह पर की हैं, जो मैंने अभी आपको इस जगह पर बातें बताई हैं इस फॉर्मूले से रिलेटेड, अगर ये बातें क्लियर नहीं होंगी तो करेक्ट आंसर नहीं मिलेगा आपको। अच्छा क्वेश्चन बनेगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है अपने आप में।
दूसरा दे रखा था एक्वा, ये तीसरा हेप्टेन एंड ऑक्टेन फॉर्म, ये सिंपल क्वेश्चन है। Heptane and octane form ideal solution 370 vapour pressure of two liquid components are इतना नहीं इतना, दोनों का दे रखा है। What will be the vapour pressure of mixture of 26 gram of heptane and 35 gram of octane. कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर पी नॉट ए, देखो पी नॉट दोनों के दे रखे हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ, आओ देखते हैं, इसको देखते हैं, ये रहा, इसको थोड़ा ऊपर ले चलते हैं। अब हमको सब कुछ दिख रहा है, क्वेश्चन भी और उसका आंसर भी। तो मोल्स ऑफ हेप्टेन निकाल लिया हमने, weight upon molar, molar mass, heptane का मोलर मास 100 होता है, निकाल लिया। Moles of octane mole upon molar mass, ये भी निकाल लिया। पीएस बराबर P naught X plus P naught B में वैल्यू रखनी थी, पी नॉट ए दे रखा था, हेक्सेन का भी दे रखा था, ऑक्टेन का भी दे रखा था, सॉल्व करके 70.02 आ गया। कुछ खास बात थी नहीं क्वेश्चन के अंदर, सामान्य था। आगे चलते हैं अब हम लोग और अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 17 पर। The vapour pressure of water is 12.3 kilo pascal at 300 kelvin. Calculate vapour pressure of one molal solution of a non volatile solute in it. अब की बार यहाँ पर क्वेश्चन के अंदर मोलैलिटी की बात आ गई, मोलल बोल दिया, तो मैंने अभी भी आपको पीछे मॉडिफाई करके दिखाया था। मैंने आपसे कहा था कि आप इसको मॉडिफाई करके और यहाँ पर रख सकते हैं, ये फॉर्मूला बन सकता है। और वन मोलल बोल रखा है तो मोलैलिटी की वैल्यू मैं यहाँ पर वन रखने वाला हूँ, सॉल्व हो जाएगा। ये देखिए मैंने यहाँ पर भी करके दिखाया इसको, ये यहाँ पर W B M B W A ये करके दिखाया, ये मोलैलिटी के फॉर्म में आ गया। बस वन मोलर बोल रखा, मोलैलिटी वन बोल रखा था, molar mass of solvent obviously बात है पानी है तो 18 लेंगे, रख लिया यहाँ पर। पीएस पूछा था, पीएस निकल करके आ जाए, कोई बड़ी चीज थी नहीं। अब calculate the mass of non volatile solute, molar mass 40 दे रखा, which should be dissolved in 114 gram octane to reduce its vapour pressure 80%। आपको वेपर प्रेशर एक दो परसेंट रिड्यूस नहीं करना है, 80% रिड्यूस करना है, 80% रिड्यूस करना चाहते हैं आप, तो ऑब्वियस सी बात है इतना सारा वेपर प्रेशर रिड्यूस करने के लिए मुझे बहुत सारा सॉल्यूट डालना पड़ेगा। आपसे बोलता है reduce its vapour pressure by 0.1%, of course जरा सा सॉल्यूट डाला होगा, वेपर प्रेशर रिड्यूस हो गया हो गया। ऑब्वियस सी बात है सोल्यूशन कैसा रहा होगा, डाइल्यूटेड, लेकिन यहाँ पर 80% रिड्यूस करना, इसका मतलब सोल्यूशन कंसंट्रेटेड रहा होगा। इसका मतलब मैं यहाँ पर नेग्लेक्शन नहीं कर सकता, इसका मतलब जब मेरा सोल्यूशन डाइल्यूटेड नहीं होता तो उस परिस्थिति में नॉन डाइल्यूटेड सोल्यूशन के लिए मैंने आपको बताया था कि इस पूरे एक्सप्रेशन को आप इस्तेमाल करने वाले हैं, वही यहाँ पर किया गया है, पूरे के पूरे एक्सप्रेशन का इस्तेमाल किया गया है। ये रहा पी नॉट ए बराबर हंड्रेड एम एम, मैंने मान लिया 100, आपको अगर 100 नहीं मानना तो आप एक्स में कर लें। परसेंटेजेस के क्वेश्चन को 100 मान के सॉल्व कर लेना चाहिए, आसान रहता है। अब आप इसको मान लेंगे, माना ये एक्स है तो फिर दूसरे वाले का आप 80% रिड्यूस करके फिर वहां पे ट्वेंटी एक्स बचाए, पॉइंट टू एक्स बचाएंगे, मजा नहीं आता। तो पी नॉट ए मैंने 100 मान लिया, 80% रिड्यूस करा तो 100 का 80% हो गया 80, उसको रिड्यूस कर दीजिए, कितना बचा 20, तो पी एस की वैल्यू कितनी हो जाएगी 20 एम, 80% रिड्यूस करने के लिए बोल रखा था। मोलर मास ऑक्टेन का 114 दे रखा था, P naught A minus P S upon P naught A बराबर एक्स बी, एक्स में पूरी वैल्यू रख दी, सॉल्व करके आगे मेरे पास 0.5।
Hence weight of non volatile solute निकाल के आपसे वेट पूछा था, ये मोल्स निकल करके आए हैं। आपसे पूछा था कितना सॉल्यूट ऐड करेंगे, तो ऑब्वियस सी बात है मोल इक्वल टू होता है वेट अपॉन मोलर मास, तो वेट निकालना हो तो मोल इंटू मोलर मास करना पड़ेगा। तो वेट निकालने के लिए mole into molar mass multiply करा, 10 ग्राम मेरे पास आंसर आ गया। अब मैं आपको लेके चलता हूं उस पर। ये क्वेश्चन नंबर 19 है। ये क्वेश्चन जे डबल ई एडवांस के मतलब का भी है, ये क्वेश्चन नीट के मतलब का भी है। एक्चुअली में जब आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो जब आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो उस परिस्थिति में क्वेश्चन सॉल्व करते समय इसकी कैलकुलेशन थोड़ी सी दिक्कत करेगी। आप एक क्वेश्चन बना भी लेंगे तो भी कैलकुलेशन दिक्कत करेगी, थोड़ी सी ट्रिकी कैलकुलेशन है। तो आप इस सवाल को एक अच्छा क्वेश्चन मान के चलिए, बढ़िया क्वेश्चन है। जिनका मैथमेटिक्स साउंड है वो तो कर ही लेंगे, उनको कोई दिक्कत नहीं है। दो बार डेटा दे रखा है एक्चुअली मैं आपको, और दो चीजें आपसे पूछ ली गई हैं, मोलर मास और वेपर प्रेशर ऑफ वाटर, दो चीजें पूछ ली गई हैं। यानी कि एक तो आपको एमबी निकालना है मोलर मास ऑफ सॉल्यूट, और वेपर प्रेशर ऑफ वाटर मतलब पी नॉट ए निकालना है, और दो बार डेटा दे रखा है। एक बार बोल रखा है यहाँ पर, मैं आपको बता देता हूं पूरा, बोल रखा 90 ग्राम पानी लिया था आपने और 30 ग्राम सॉल्यूट डाला था तो 2.8 आया था। तो P naught A minus solution का 2.8 पी नॉट ए, अब यहाँ पर 30 upon molar mass of solute मेरे को निकालना है, चूंकि 30 ग्राम दे रखा है, डिवाइडेड बाय वही N A plus N B करूंगा, 30 अपॉन एम बी प्लस 5 लिया मैंने, चूंकि आपको दे रखा है 90 ग्राम पानी, 90 ग्राम पानी के मोल बनाओगे तो 90 अपॉन 18 5 आ गया। अब ये सोल्यूशन डाइल्यूटेड है कि नहीं, ये कंफ्यूजन में था, तो मैं अपने कंफ्यूजन को दूर करते हुए, भाई मुझे नहीं पता चल रहा सोल्यूशन डाइल्यूटेड है कि नहीं है। अब ये 30 ग्राम है, मुझे नहीं पता इसका मोलर मास कितना आने वाला है। इसका मोलर मास अगर आ गया बहुत बड़ा तो उसका मतलब सोल्यूशन डाइल्यूटेड हो जाएगा, चूंकि मैं 30, आप मेरी बात पहले समझिए, अगर इसका माना मान लिया जाए मोलर मास इसका बहुत ज़्यादा आता, माना इसका मोलर मास 400 होता, तो ऑब्वियसली बात है डेटा बहुत छोटा होता, 5 में ऐड करते मुझे शर्म आती, तो मैं यहाँ पर N A plus N B की जगह एन बी बोल देता, एन ए बोल देता, मैं इसको डाइल्यूटेड मान लेता, यानी कि मैं simple N B upon N A से सॉल्व कर लेता। लेकिन चूंकि अभी कुछ पता नहीं है क्या मोलर मास निकल करके आने वाला है, तो फिर गलत सॉल्व हो सकता है, तो मैं कंफ्यूजन क्यों रखूं, तो मैं यहां पर पूरा इस्तेमाल करूंगा N B upon N A plus N B. अब देखो उसको सॉल्व करने के लिए क्या ट्रिक बढ़ाई है, इसको पहले ठीक कर लिया, यहाँ पर one minus two point eight upon this इस टाइप से कर लिया, और अब मैं इस पूरे एक्सप्रेशन को ले आया यहाँ और इस वाले को उठा के ले आया यहाँ, तो 1 में से मैंने इसको घटाया, इस वाले को उठा करके मैं यहाँ ले आया तो पॉजिटिव हो गया, इसको और सिंप्लीफाई कर लिया, सिंप्लीफाई करके रिलेशन बन गया मेरे पास। आप इस रिलेशन को देखिए, सिंप्लीफाई करके क्या बन गया है, ये रिलेशन सिंप्लीफाई करके आ गया 2.8 इक्वल टू दिस, इस टाइप का रिलेशन आ गया, this is relation number 1। अब उसने बोला कि इसके अंदर फिर से 18 ग्राम पानी और ऐड किया, 90 ग्राम पानी पहले था यानी कि 5 मोल, 18 ग्राम यानी कि 1 मोल आपने और ऐड कर दिया, तो पानी के मोल हो गए अब 6, और अब प्रेशर बोल रहा है 2.8 की जगह हो गया 2.9, तो ये रहा, ठीक है, हो गया 2.9।
रख लिया यहाँ पर, पहले 2.8 था, अब नए मोल हो गए। सेकंड एक्सपेरिमेंट लिख रखा है, सेकंड एक्सपेरिमेंट, ये फर्स्ट एक्सपेरिमेंट था, ये सेकंड एक्सपेरिमेंट है। तो न्यू मोल्स निकल करके आ गए 19 प्लस 18 डिवाइडेड बाय अट्ठारह, छह मोल आ गए। एग्जैक्टली वही एक्सप्रेशन बन जाएगा जो हमने बनाया था। सॉल्व करने का स्टाइल वो रहेगा, आपके पास इक्वेशन आएगी ये। अब ये इक्वेशन सिंप्लीफाइड फॉर्म में आ गई, भी आराम से सॉल्व हो सकती है। दोनों को डिवाइड कर लीजिए, डिवाइड करेंगे कट टूटा जाएगा, मोलर मास आ जाएगा 23, मोलर मास आएगा यहाँ पर 23। और देखो मोलर मास यहाँ पर आया है कम, और ये मोलर मास कम आने का मतलब अभी ये सोल्यूशन डाइल्यूटेड नहीं रहने वाला। सॉल्व कर लिया आप लोगों ने एमबी, और इस वाले, इस एमबी की वैल्यू किसी भी एक इस वाले इक्वेशन में रख लीजिए, तो यहाँ से पी नॉट निकल करके आ जाएगा 3.53। बहुत अच्छा सवाल है, बहुत बढ़िया सवाल है, और ये क्वेश्चन अगर कोई बनाने भी लगेगा तो उससे भी, उससे कैलकुलेशन नहीं होगी पहली बारी में जल्दी से। और ये क्वेश्चन अगर नीट की परीक्षा में या मेडिकल की परीक्षा में आता है तो ये अच्छा क्वेश्चन है, वहाँ पर पूछा जा सकता है, बढ़िया क्वेश्चन है। 2.20, 2.20 में पाँच percent solution by mass of cane sugar in water has freezing point of इतना, calculate the freezing point of पाँच percent glucose in water if freezing point of water is इतना। क्या होता है, कई बार क्वेश्चन में दो बार डेटा दे दिया जाता है, आपको लगता है मेरे को तो पहले से पता था। अगर मैं आपको बोल दूँ कि भैया चार परसेंट ग्लूकोज का सोल्यूशन है, उसका डेल्टा टी एफ बताओ, तो, तो आप सीधा निकाल लेते हैं, क्योंकि आपको पता है अगर सोल्यूशन पानी के अंदर बनाया है तो के एफ की वैल्यू 1.86 रहेगी, सीधा सॉल्व करके निकाल सकते हैं। तो आपके मन में बात आएगी फिर दो दो बार डेटा देने का क्या मतलब, मैं तो सीधा इतनी लाइन पढ़ के आंसर निकाल सकता हूँ। आपके मन में आ रहा होगा calculate the freezing point of five percent glucose solution, आपको मन करेगा मैं इसी से निकाल लूँ, मुझे ऊपर के डेटा की क्या जरूरत है। एक्चुअली मैं आपको क्वेश्चन के अंदर के एफ नहीं दे रखा है, तो वो चाहते हैं कि के एफ आप पहले इस डेटा से निकालें। ये जो स्टार्टिंग का डेटा दे रखा है इस डेटा से आप पहले के एफ निकाल लें, क्योंकि आपको डेल्टा टी एफ दे रखा है उन्होंने 271, तो यहाँ से आपको 271 इसका फ्रीजिंग पॉइंट दे रखा है। 271 फ्रीजिंग पॉइंट का मतलब आपको पता है 0 डिग्री सेल्सियस रहता है, तो 0 डिग्री सेल्सियस का मतलब आपको पता है 273 पे 273 केल्विन पर फ्रीज हो जाना चाहिए, लेकिन ये 271 पे हुआ तो 2 डिग्री का आपको यहाँ पर डेल्टा टी एफ दिख रहा होगा। तो आप यहाँ पर रख करके पहले के एफ निकालेंगे, फिर उस के एफ को नीचे वाले में आप यूज करने वाले हैं। वही किया गया है यहाँ पर, कोई बहुत बड़ा काम नहीं था। तो 5% केन शुगर दे रखा था वेट बाय वेट, इसका मतलब 5 ग्राम शुगर जो है वो 100 ग्राम सोल्यूशन में, तो आपको सॉल्वेंट निकालना पड़ेगा, तो आपको 100 में से 5 घटाना पड़ेगा, 95 ग्राम आपके पास सॉल्वेंट हो गया। डेल्टा टी एफ के रिलेशन में सीधा सीधा रख लिया और ये क्वेश्चन नंबर मैंने 1 बना ली। चाहो तो सॉल्व करके यहाँ से के एफ निकाल लो, ऐसे भी कर सकते हो, और उस के एफ को नीचे डाल देना, या दो इक्वेशन बना के डिवाइड कर देना जैसा ठीक लगे। आगे 5% ग्लूकोज वेट बाय वेट दे रखा था, मीन्स 5 ग्राम ग्लूकोज जो है वो 100 ग्राम सोल्यूशन में।
इसका मतलब पाँच ग्राम हो गया, वही डब्ल्यू ए निकालना हो तो सौ में से पाँच घटाने पड़ेंगे, तभी सॉल्वेंट का वेट आएगा 95 ग्राम। दूसरा एक्सप्रेशन बना लिया यहाँ पर, दूसरे एक्सपेरिमेंट के लिए। एक एक्सप्रेशन ये है, एक एक्सप्रेशन ये है, दोनों को डिवाइड कर दिया। एक में ग्लूकोज लिया था और एक में केन शुगर ली थी। केन शुगर का मोलर मास 342 होता है, ग्लूकोज का 180 सॉल्व कर लिया, डेल्टा टीएफ निकल करके आ जाएगा। Question number 21, two elements A and B form compounds having formula AB2 and AB4। ये क्वेश्चन आपको लगभग सब जगह मिल जाएगा, हर कोचिंग की मैगजीन में मिल जाएगा आपको, हर किसी ने अपने स्टडी मटेरियल में डाल रखा है, आरसी मुखर्जी में मिल जाएगा, सब जगह क्वेश्चन मिल जाएगा आपको। वैसे क्वेश्चन मूल रूप से है ही आरसी मुखर्जी का ही। क्वेश्चन के अंदर एक बार एक्सपेरिमेंट ए बी टू से कर रखा है, एक बार एक्सपेरिमेंट ए बी फोर से कर रखा है, और वो आपसे जो ए और बी हैं उनके एटॉमिक मासेस पूछ रखे हैं। तो आप एक काम कर लीजिए, मोलर मास ऑफ ए और बी आप ए और बी मान लीजिए, छोटा ए छोटा बी, इसका है ए और इसका मोलर मास बी, तो ए बी टू का मोलर मास हो जाएगा A plus two B, A B four का मोलर मास हो जाएगा ए प्लस फोर बी। बस अब दो इक्वेशंस बना लीजिए। फर्स्ट एक्सपेरिमेंट कर लीजिए। फर्स्ट एक्सपेरिमेंट में जो डेटा दे रखा है W B M B five point one, तो यहाँ पर भाई साहब इसका के एफ है, के एफ की वैल्यू 5.1 होती है बेंजीन के लिए, चूंकि बेंजीन की बात कर रखी है यहाँ पर, बेंजीन की बात कर रखी है, 5.1 होती है। एक ग्राम सॉल्यूट डाला था 20 ग्राम में, इसका molar mass A B two का ए प्लस टू बी, और दोबारा एक्सपेरिमेंट किया तो डेल्टा टी एफ की वैल्यू 2.3 की जगह 1.3 मिली। वही एक ग्राम डाला था 20 ग्राम में, लेकिन अब की बार पहले सॉल्यूट ए बी टू डाला था, यहाँ पर ए बी फोर डाला। दो इक्वेशंस बन गई हमारे पास, एक यहाँ से एक यहाँ से। इसको सॉल्व करा, इक्वेशन आई ए प्लस टू बी बराबर दिस, इसको सॉल्व किया तो इक्वेशन आई ए प्लस फोर बी बराबर दिस, दोनों को सॉल्व कर लीजिए। आफ्टर सॉल्विंग ए आ जाएगा 25.6 और बी आ जाएगा 42.6। 22 क्वेश्चंस पर आते हैं। ये जो पीछे क्वेश्चन गया सामान्य क्वेश्चन था, कुछ खास नहीं था। ये क्वेश्चंस भी जो आपके सामने आ रहा है, इसमें ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है। बाकी ये वाला क्वेश्चन भी सामान्य सा है, देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। 300 kelvin 36 gram of glucose present in a litre of its solution has an osmotic pressure of 4.98 bar. तो पाई बराबर सी आर टी सीधा लगा लीजिए यार, पाई 4.98 दे रखा है आपको, और आपको बोल रखा 36 ग्राम ग्लूकोज है, तो 36 ग्राम ग्लूकोज है, लीटर कितना दे रखा वॉल्यूम में, वॉल्यूम मेरा डिवाइडेड बाय मोलर मास करोगे 180, अगर आप देखें तो वेट अपॉन मॉलिक्यूलर वेट ये हो गया मोल डिवाइडेड बाय वॉल्यूम एक लीटर, तो this is mole per litre concentration हो गई आर टी, इक्वेशन नंबर 1। और ये सॉल्व करा, ये इक्वेशन नंबर 1 आ गई, दोबारा बना लीजिए। आगे बोल रखा if the osmotic pressure of solution is 1.52, तो ये रहा 1.52, कंसंट्रेशन पूछिए आपसे कितनी होगी, इंटू आर इंटू टेम्परेचर वही रखा हुआ, पूछा किस कंसंट्रेशन पे होगा, दोनों को डिवाइड कर दीजिए, कंसंट्रेशन निकल करके आ जाएगी। कोई बहुत बड़ा कार्यक्रम यहाँ पर था नहीं।
ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन पर खूब क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उनमें बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। अगर आप हेक्सेन को देखेंगे तो हेक्सेन ऐसी होती है, ऑक्टेन को देखेंगे तो ऑक्टेन एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ ऐसी होती है ऑक्टेन। तो अगर आप इनको हेक्सेन या ऑक्टेन को देखेंगे तो आपको कुछ ऐसी दिखाई देगी। और ये ऑर्गेनिक कंपाउंड जो होते हैं, इनमें जो कार्बन की चेन होती है C H three C H two C H two C H two C H two C H two, ये होती है नॉन पोलर। तो ये भी नॉन पोलर है, ये भी नॉन पोलर है। नॉन पोलर चीजों के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगता है उसको बोलते हैं London forces, induced dipole, induced dipole attraction बोलते हैं, लैंडॉन फोर्सेस लगते हैं। तो इसमें लैंडॉन फोर्सेस हैं। इसके अतिरिक्त सेकंड, फर्स्ट और सेकंड दोनों नॉन पोलर है। आई टू और सी सी एल फोर ये भी दोनों के दोनों नॉन पोलर है। आई टू ऐसा होता है, ये भी नॉन पोलर है। सी सी एल फोर में चार सी, चारों के चारों सी एल है, ये भी नॉन पोलर होता है। इसके अंदर भी आपको यहाँ पर दोनों के अंदर लैंडॉन फोर्सेस हैं। अब देखो थर्ड, थर्ड ये रहा N A C L four और वाटर। अब N A C L four में तो एन ए आयन और C L O four negative मिलेंगे। एन ए पानी के साथ यहाँ पर ऐसे करके यहाँ पर आयन डाइपोल अट्रैक्शन करेंगे, यहाँ भी आयन डाइपोल अट्रैक्शन होगा। पानी का आपको पता है कि पानी का सीन कुछ ऐसा होता है, ये रहा del positive del negative del positive, तो यहाँ से भी अट्रैक्शन कर सकता है, यहाँ से भी, यहाँ से वो अट्रैक्ट करेगा, डेल पॉजिटिव से वो अट्रैक्ट करेगा नेगेटिवली चार्ज चीज़ों को, जैसा कि यहाँ पर हुआ है। तो ये आयन डाइपोल अट्रैक्शन का सीन है। अब अगर आप चौथे को देख लें यहाँ पर, तो methanol and acetone, of course ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग का केस है। मीथेनॉल और और एसीटोन में यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी, तो मीथेनॉल और एसीटोन में यहाँ पर हो रही है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ये रहा यहाँ पर del negative del positive del negative del positive, और यहाँ पर अट्रैक्शन हो रहा है हाइड्रोजन बॉन्डिंग। और लास्ट दे रखा था आपको मिथाइल साइनाइड, इसको एसीटोनाइट्राइल बोलते हैं, और एसीटोन। यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग तो नहीं होगी, लेकिन यहाँ डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन होगा, क्योंकि सीओ बॉन्ड पोलर है, एक डाइपोल यहाँ बनेगा। सीएन बॉन्ड ये भी पोलर है, इधर नेगेटिव और पॉजिटिव लिख रखा है, इनके बीच में जो अट्रैक्शन होगा इसको हम लोग बोलते हैं dipole dipole attraction. Dipole dipole attraction और हाइड्रोजन बॉन्डिंग में आपको फर्क मालूम है। अगर डाइपोल बनाने में हाइड्रोजन का योगदान हो तो ऐसे डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन को अपन लोग हाइड्रोजन बॉन्डिंग बोल देते हैं, जैसा कि यहाँ पर हुआ है। ये डाइपोल है, ये हाइड्रोजन ने बनाया है, इसलिए इसका नाम यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग रखा है। अब देखो ये अच्छा क्वेश्चन है, ये दोनों के दोनों क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। ये जे डबल ई मेंस के मतलब के भी हैं और ये नीट के मतलब के भी क्वेश्चन है, दोनों जगह पूछे जा सकते हैं। ये इसके आधार पर कुछ क्वेश्चन बना के पूछा जा सकता है। दोनों बड़े प्यारे क्वेश्चन, जब पहली बार आपको मिलेंगे तो गलत होने के चांसेस रहेंगे इसके, आप समझ लीजिएगा, बहुत सुंदर केस है। Based on solute solvent interaction arrange the following in order of increasing solubility in n octane. N octane non polar चीज है, तो लाइक डिसॉल्व्स लाइक का एक फिनोमेना होता है कि नॉन पोलर चीजें नॉन पोलर में घुलती हैं और पोलर चीजें पोलर में घुलती हैं। तो आपसे बोला कि जरा इनको अरेंज करिए, तो एन ऑक्टेन जिसके अंदर घोलना है वो एक नॉन पोलर सॉल्वेंट है, तो नॉन पोलर सॉल्वेंट के अंदर नॉन पोलर चीजें ज्यादा घुलेंगी और पोलर चीजें तो बिल्कुल नहीं घुलेंगी, और आयनिक चीजों को तो खैर सवाल ही पैदा नहीं होता। तो अगर इन सब में देखें तो के सी एल तो भाई साहब साक्षात आयनिक है, के प्लस और सी एन नेगेटिव, तो ये आयनिक होने की वजह से तो लीस्ट सॉल्युबल, ये तो ये तो घुलेगा ही नहीं।
अब अगर पूरा कंप्लीटली नॉन पोलर देखेंगे तो कंप्लीटली नॉन पोलर हमारे पास साइक्लोहेक्सेन है, बिल्कुल नॉन पोलर है। इसमें सिर्फ C H, C H, C H, C H bond है, सी एच बॉन्ड की पोलरिटी होती नहीं है। ऑर्गेनिक कंपाउंड में सी एच बॉन्ड की पोलरिटी नहीं होती है, वो भी S P three hybridised carbon की तो बिल्कुल नहीं होती है। अब बचे ये दो, इनमें अगर आप देखेंगे तो C H three C N और C H three O H में अगर आप देखेंगे तो ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग करने की योग्यता रखता है। ये ओ एच बॉन्ड ज्यादा पोलर होता है, सभी डाइपोल डाइपोल में ओ एच का जो डाइपोल होता है काफी पोलर होता है, वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग के तरफ लेकर के जाता है। सी एन का डाइपोल इसके अंदर जो होगा, यहां पर भी डाइपोल होगा, लेकिन इसका डाइपोल ज्यादा स्ट्रॉन्गर है, तो इसके अंदर आयनिक करेक्टर इसके मुकाबले थोड़ा सा ज्यादा होगा, इसलिए इसकी सॉल्युबिलिटी कम दिखाई गई है। और यहां पर सॉल्युबिलिटी का अरेंजमेंट इस जगह पर ये आ रहा है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अब यहां पर एक चीज समझिए आप लोग, इधर यहां पे पूछ रखा among the following compounds identify which are insoluble, partially soluble and highly soluble in water. बहुत प्यारा क्वेश्चन है। पानी के अंदर कौन कम घुलेगा, कौन ज्यादा घुलेगा, कौन बिल्कुल नहीं घुलेगा। तो नॉन पोलर चीजें तो घुलेंगी नहीं। अब नॉन पोलर कौन कौन सी हैं, तो टॉलविन है। कैसे पता, इसमें सिर्फ C H, C H, C H bond है, दूसरा कुछ है ही नहीं। और सी एच बॉन्ड मैंने आपको बोला पोलर नहीं होता है इन कंपाउंड्स के अंदर, ऑर्गेनिक कंपाउंड में बिल्कुल भी पोलर नहीं होता है, तो ये पानी के अंदर कतई नहीं घुलने वाला। अब इसके अलावा क्लोरोफॉर्म भी पानी के अंदर बिल्कुल नहीं घुलने वाला। अब आपके मन में एक बात आएगी, आपके मन में एक बात आएगी कि क्लोरोफॉर्म को तो घोल देना चाहिए, है ना। आपके मन में एक बात आएगी जो क्लोरोफॉर्म को तो घोल दो आप, क्लोरोफॉर्म तो पोलर आएगा, ऑफ कोर्स आएगा। ये रहा यहाँ पर C L, C L, C L और एक एच है, इसका डाइपोल मोमेंट जीरो तो नहीं आएगा। पोलर का मतलब समझते हैं, जब हम किसी चीज को पोलर बोलते हैं तो पोलर का मतलब उसका जो डाइपोल मोमेंट है ना वो जीरो नहीं आना चाहिए, कुछ ना कुछ वैल्यू आनी चाहिए, जिसकी कुछ ना कुछ डाइपोल मोमेंट की वैल्यू आती है हम बोलते हैं ये पोलर है वो चीज। अब क्लोरोफॉर्म का डाइपोल मोमेंट जीरो तो नहीं आ रहा, क्लोरोफॉर्म का डाइपोल मोमेंट तो नॉन जीरो है, तो उसको कैसा होना चाहिए? अगर आप क्लोरोफॉर्म को देखेंगे तो इसके अंदर थोड़ा सा तो पोलर करेक्टर होगा। और आपने बताया था जी पानी के अंदर घुलने के लिए किसी चीज के अंदर अगर पोलर करेक्टर हो तो पानी के अंदर घुल जाता है। एक्चुअली में एक सिग्निफिकेंट पोलर करेक्टर चाहिए कि एटलीस्ट इतनी वैल्यू हो जो पानी में जाके घुलेगा। इसका डाइपोल मोमेंट होता तो है लेकिन वेरी स्मॉल वैल्यू, बहुत छोटी वैल्यू होती है, आ रहा है, लेकिन इसकी डाइपोल मोमेंट की जो वैल्यू है वो आ तो रही है, जीरो तो नहीं आ रही, लेकिन वो वैल्यू इतनी छोटी है कि सब जीरो के तकरीबन आसपास ही मान सकते हैं। तो बहुत सिग्निफिकेंट डाइपोल मोमेंट इसका नहीं आ रहा, और सिग्निफिकेंट डाइपोल मोमेंट ना आने की वजह से इसके अंदर नॉन पोलर नेचर इसके मानेंगे, उसको पानी में ये घुलता नहीं है, तो हम इसको पानी में नहीं घोलने जा रहे, ये पानी के अंदर नहीं डिसॉल्व होने वाला। अब बचे ये सब लोग, फॉर्मिक एसिड बहुत शानदार घुलेगा, फॉर्मिक एसिड के तो क्या कहने, वो तो बहुत ही प्यारा घुलेगा फॉर्मिक एसिड। फॉर्मिक एसिड क्यों घुलने वाला है उसको देखने वाले हैं कि फॉर्मिक एसिड क्यों घुलेगा। थोड़ा सा यहाँ पे गड़बड़ हो गया, एक मिनट रुकिए।
फॉर्मिक एसिड की बात चल रही है। फॉर्मिक एसिड क्यों घुलेगा उसे देखिए। फॉर्मिक एसिड घुलने के कारण जान लीजिए फॉर्मिक एसिड क्यों घुलने वाला है। फॉर्मिक एसिड के अंदर सबसे पहली बात तो कार्बन है नहीं फालतू के, फालतू के सी एच बॉन्ड नहीं है जो उसको पानी में घोलने से रोकें। ऊपर से हाइड्रोजन बॉन्डिंग करने की जगह यह है, यहाँ पर भी हो सकती है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, यहाँ लोन पेयर से हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो सकती है पानी के साथ, इस वाले लोन पेयर से पानी के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो सकती है, यहाँ पर दो दो लोन पेयर है, यहाँ पर पानी के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो सकती है, एच ओ एच हो सकता है, यहाँ पर हो सकता है, एच ओ एच हो सकता है, यहाँ पर हो सकता है, ऐसे करके बहुत सारी जगह है हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, मस्त घुलेगा एकदम शानदार वाला। और कहाँ पर हो सकता है आइए देखते हैं। ये अच्छा घुलेगा, ये, ये हाईली सॉल्युबल आने वाला है, हाईली सॉल्युबल। इसको आप देखेंगे इथाइलिन ग्लाइकोल, ये भी हाईली सॉल्युबल आने वाला है, एच एस लिख रहा हूँ, हाईली सॉल्युबल। इथाइलिन ग्लाइकोल के अंदर भी आपको कारण पता है, इथाइलिन ग्लाइकोल के अंदर तो हाइड्रोजन बॉन्ड बनाने की दो दो जगह है, आपको दिखाई इथाइलिन ग्लाइकोल को देखेंगे तो इथाइलिन ग्लाइकोल ये रहा, इस पे दो दो ओ एच, खूब अच्छी खासी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होने वाली है। अब जो फिनॉल होता है ना वो पानी के अंदर पार्शियली सॉल्युबल होता है। ऐसा क्यों है, पार्शियली सॉल्युबल क्यों है, तो जरा समझिए। ये रहा फिनॉल, इस फिनॉल के अंदर ये ओ एच है, ये ओ एच करेगा हाइड्रोजन बॉन्डिंग, और जो नीचे वाला सेक्शन है ये हाइड्रोफोबिक नेचर का है, इसे पानी पसंद नहीं है। मतलब दो विरोधी चीजें लगी हुई हैं, एक ऐसी चीज जो पानी पसंद नहीं करती और एक ऐसी चीज जो पानी पसंद करती है, तो रिजल्ट क्या आएगा, partially soluble. Pentanol again partially soluble आएगा, पेंटेनॉल आएगा पार्शियली सॉल्युबल। क्यों आएगा पार्शियली सॉल्युबल? पेंटेनॉल ये रहा, पाँच कार्बन है, OH लगा हुआ है, ये जगह इसको सॉल्युबिलिटी इंक्रीज कराती है और ये पाँच कार्बन की चेन इसको हाइड्रोफोबिक नेचर का बनाती है। ये दोनों के दोनों यहाँ पर पार्शियली सॉल्युबल के एग्जाम्पल में थे। आगे चलते हैं और आते हैं हम लोग छब्बीसवें क्वेश्चन पर। एक बार चेक कर लें, पच्चीसवां ही था ना, कोई छूटा तो नहीं हमसे, कहीं कोई छूट जाए तो मज़ा खराब हो जाएगा। एक बार चेक कर लेते हैं कि क्या ये पच्चीसवां क्वेश्चन था। यस, अब आप छब्बीसवें में चलते हैं। The density of some lake water is 1.25 gram per milliliter and contains 92 gram of sodium ion per kilogram of water. Calculate the molality. इतना सिंपल था, मोलालिटी होती है moles per KG of solvent और moles of sodium per KG of solvent. KG उसने बोली रखा है एक किलोग्राम पर केजी, वो बोल रहा है 92 ग्राम सोडियम आयन दे रखे हैं एक किलोग्राम पानी में, तो आप 92 ग्राम सोडियम आयन के मोल बना लीजिए। तो 92 डिवाइडेड बाय सोडियम का मोलर मास होता है 23, मोल बना लीजिए, यानी कि इतने मोल पर किलोग्राम ऑफ सॉल्वेंट में, तो मोलालिटी ही तो हुई है, इसी को तो मोलालिटी बोलते हैं। अच्छा, इस क्वेश्चन में बच्चों को कंफ्यूजन होगा, यार डेंसिटी क्यों दिया है यहाँ पर, डेंसिटी दे दिया उन्होंने, ऐसी उनका मन था दे दिया, उसका यूज नहीं हुआ। अच्छा क्वेश्चन है, अगर ये ऑब्जेक्टिव के फॉर्म में कहीं रहे तो बच्चा थोड़ी देर के लिए परेशान हो सकता है कि यार डेंसिटी का क्या करने का है, ये पूछा जा सकता है, अच्छा सवाल है, इसलिए आपको उसको जरूर देख के जाना चाहिए, बढ़िया क्वेश्चन है। अब हम आपको आगे लेके चलते हैं, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट का क्वेश्चन है, के एस पी दे रखा और सॉल्युबिलिटी पूछी भी है। कॉपर सल्फाइड ऐसे करके ब्रेक होता है, इक्विलिब्रियम में पढ़ते हैं, अगर कॉपर सल्फाइड की सॉल्युबिलिटी एक्स है तो इसकी भी एक्स हो जाएगी, इसकी भी एक्स हो जाएगी, क्योंकि एक मोल से एक मोल मिलता है, एक से एक मिलता है, तो एक्स और एक्स, एक्स स्क्वायर बराबर के एस पी रखेंगे, के एस पी बराबर होता है इन दोनों की कंसंट्रेशन, दोनों की कितनी है यहाँ पर एक्स इंटू एक्स, के एस पी दे रखा है कितना, सॉल्व कर लिया यहाँ पर निकल करके आ गया, कोई बहुत बड़ा काम नहीं है। अगला क्वेश्चन भी बिल्कुल सिंपल है, calculate the mass percentage of aspirin, acetonitrile का ये दे रखा है, एस्पिरिन एसिटोनाइट्राइल का मिक्सचर है, उसमें से इसका वजन इतना है, उसका वजन इतना है, इसका मास परसेंटेज पूछ लिया, आराम से निकल जाएगा, उसका mass upon total mass into hundred, thousand नहीं आएगा, हंड्रेड आएगा, उसका mass upon total mass into hundred करेंगे, मास परसेंटेज निकल करके आएगा 1.424, जो कि कोई बहुत बड़ी चीज़ थी नहीं, यानी कि इन तीनों क्वेश्चन में से वाला क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, ये पूछा जा सकता है। एक नेलोर्फिन, ये अच्छा क्वेश्चन है, और मतलब कैलकुलेशन उसकी दिखने में लगता है, पढ़ने में बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा लगता है कि उतना कॉम्प्लिकेटेड है नहीं जब पढ़ोगे आपसे। आपको दवाई दे रखी है नेलोर्फिन, उसकी कंसंट्रेशन दे रखी है 1.5 ten to the power minus के थ्री, उसकी कंसंट्रेशन दे रखी है, और बोला कि इस नेलोर्फिन की एक डोज देनी है पेशेंट को, और पेशेंट को डोज देनी है, और वो चाहते हैं कि जो पेशेंट को जब हम डोज दें, मतलब मैं इसमें से कुछ थोड़ा सा निकाल करके और पेशेंट के मुंह में डालने वाला हूं, और इस तरीके से डालने वाला हूं कि पेशेंट के मुंह में 1.5 मिलीग्राम दवाई पहुंच जाए, तो मैं इसमें से कितना अमाउंट निकालूं चम्मच में कि उसके अंदर 1.5 मिलीग्राम दवा मौजूद हो, ये सवाल में पूछा है। तो चलिए मोलैलिटी दे रखी है, इसकी मोलैलिटी दे रखी है, इसको कैसे एक्सप्रेस करेंगे, इसका मतलब 1.5 ten to the power minus के three moles of medicine are present in 1000 gram, क्योंकि मोलैलिटी होती है moles per kilogram of solvent, इसका मतलब 1000 ग्राम में मौजूद है। अगर मोल्स के मैं ग्राम बनाना चाहूं तो मोल्स को अगर मोलर मास से मल्टीप्लाई कर दो, ये नेलोर्फिन का जो मोलर मास है, इस नेलोर्फिन का मोलर मास 311 है, ये पूरा फॉर्मूला दे रखा है, जोड़ के निकालेंगे तो 311 आएगा। तो फिर से सुन लीजिए, 1.5 point five into ten to the power minus के three moles are present in इतने ग्राम मोल को ठीक करना हो तो यानी कि इतने gram of medicine is present in 1000 gram, हमें कितनी मेडिसिन पेशेंट के पेट में पहुंचानी है? 1.5 मिलीग्राम। तो 1.5 कितने में होगी? तो 1.5 मिलीग्राम को ग्राम में कन्वर्ट करा। इतने ग्राम मेडिसिन 1000 में प्रेजेंट है तो इतने ग्राम मेडिसिन कितने में प्रेजेंट होगी? यूनिटरी लॉ 3.2 ग्राम में प्रेजेंट होगी। सिंपल सा क्वेश्चन था। Calculate the amount of benzoic acid required for preparing 250 ml of 0.15 m solution. सीधा सा हिसाब किताब देखो, अच्छे तरीके से करना हो इजीली तो सबसे बढ़िया रहता है कि मोलर मोल्स निकाल लीजिए। मोल्स का फॉर्मूला होता है molarity volume 10 to the power minus के थ्री, सब कुछ दे रखा था आपको, इतने मोल्स की आवश्यकता है। आपसे पूछा वेट बताइए, तो आपको पता है अगर मोल्स को मोलर मास से मल्टीप्लाई कर दो तो वेट आ जाता है। ये मोल्स हैं, बेंजोइक एसिड का मोलर मास हमारे पास 122 है, मल्टीप्लाई करा इतने ग्राम आ गया। 31 the depression in freezing point of water observed for the same amount of acetic acid, trichloroacetic acid and trifluoroacetic acid increases in order given below. Explain briefly. आपको ये कहा कि आपके पास तीन एसिड्स दे रखे हैं। देखो वीडियो थोड़ा लंबा बनेगा क्योंकि क्वेश्चंस बहुत सारे थे तो वीडियो ने बड़ा होना ही है, तो ये तो पहले से ही डिसाइडेड है। तो आपको बोला कि आपके पास ट्राइक्लोरोफ्लोर ट्राइक्लोरो एसिटिक एसिड है, ट्राइफ्लोरो एसिटिक एसिड और एसिटिक एसिड है। अगर इन तीनों को डेल्टा टी एफ में अरेंज करूं, सबकी कंसंट्रेशन बराबर हो, तो किसका डेल्टा टी एफ ज्यादा आएगा? तो देख लीजिए डेल्टा टी एफ बराबर I into K F into molality होता है। अगर कंसंट्रेशन सेम रखेंगे, तीनों को पानी में घोल रखा है, तो के एफ की वैल्यू भी सेम और मोलैलिटी की वैल्यू भी सेम, तो फिर डेल्टा टी एफ सिर्फ आई पे डिपेंड करेगा। अगर आप कार्बोक्सिलिक एसिड की ब्रेकिंग देखें तो वो आर सी ओ नेगेटिव और एच प्लस यानी कि दो पार्ट में डिवाइड होता है, तो आई की वैल्यू हो जाएगी वन प्लस अल्फा, यानी कि अल्फा जिसका ज्यादा होगा, यानी कि जो ज्यादा डिसोशिएट होगा उसका डेल्टा टी एफ ज्यादा आने वाला है। ये सवाल अब इंडक्टिव इफेक्ट का हो गया। फ्लोरीन को अगर आप देखें तो फ्लोरीन इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स होते हैं। अगर एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करेंगे तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करने से इस OH बॉन्ड की ब्रेकिंग को इजी बना देंगे। क्लोरीन भी खींचते हैं लेकिन फ्लोरीन के मुकाबले कम। फ्लोरीन का तो माइनस आई इफेक्ट, इलेक्ट्रॉन खींचने की क्षमता बहुत ज्यादा होती है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाई होने के कारण। उल्टा सी एच थ्री आप लोग ऑर्गेनिक में पढ़ते हैं, ये तो इलेक्ट्रॉन पुशिंग ग्रुप है, तो इलेक्ट्रॉन पुश करता है, तो ये तो OH बॉन्ड टूटने ही नहीं देगा। तो अगर ये OH बॉन्ड टूटने नहीं देगा तो यहाँ पर कम OH टूटेंगे, यहाँ पर कम एच आयन मिलेंगे, इसका अल्फा कम आएगा। इसका अल्फा कम आने का मतलब इसका आई कम आएगा, इसका आई कम आने का मतलब इसका डेल्टा टी एफ अब लीस्ट आने वाला है, इसका मैक्सिमम आने वाला है। Calculate the depression freezing point. अब ये दो तीन क्वेश्चन लगातार जो यहाँ पर आ रहे हैं, ये सारे के सारे क्वेश्चन जे डबल ई मेंस और नीट के मतलब के क्वेश्चन से आंख मूंद करके इनकी प्रैक्टिस करके जाइए। यहाँ से लेकर टिल एंड जितने क्वेश्चन आ रहे हैं सब नीट के मतलब के क्वेश्चन हैं और सब जेई मेंस के क्वेश्चन हैं, और इनमें से कुछ एक क्वेश्चन तो आईआईटी जेई एडवांस में भी आ रखे हैं, अभी बताऊंगा कौन कौन से। 32 पे आते हैं, calculate the depression freezing point of water when 10 gram of this acid is added to 250 gram of water. लो कुछ है नहीं करने के लिए, आराम से सॉल्व हो जाएगा। इसको मैं अब आगे लेके चलता हूं। देखो ये रहा यहाँ पर, पहले मैंने मोलर मास निकाल लिया सॉलिड का, इसका मोलर मास है 122.5, मोललिटी में कन्वर्ट कर दिया। मोललिटी होती है weight upon molar mass, weight of solvent in 2000, 250 ग्राम पानी दे रखा था, ये बन गया इसके यहाँ पर मोललिटी आ गई। अब जब उसको ब्रेक करेंगे, ओस्टवाल्ड डाइल्यूशन लॉ लगाएँगे तो कैसे होएगा, देखो ना, ओस्टवाल्ड डाइल्यूशन लॉ लगाते हैं इस पर, तो आपको पता है वो कैसे लगाते थे, C one minus alpha, C alpha, C alpha ऐसे लिखते हैं। अब आप इसका के ए लिखते हैं तो के ए लिखते हैं, ये, ये अपॉन दिस लिखते हैं, लिख दिया यहाँ पर, सब कट कुटा करके ये आ गया यहाँ पर। अब देखो मैं यहाँ पर वन माइनस अल्फा की जगह पर अमूमन क्या लिखा जाता है, अमूमन ऐसे लिखा जाता है कि A equal to C alpha square, इसको मॉडिफाई करके, क्यों, चूँकि हम मान लेते हैं अल्फा की वैल्यू बहुत छोटी है एक से, लेकिन हम यहाँ पर नहीं मान सकते। आप इसको देखें तो ये वैल्यू बहुत छोटी नहीं है, जो के ए की वैल्यू दे रखी है वो 1.4 ten raise to the power minus के थ्री दे रखी है, इसलिए नेग्लेक्शन नहीं कर सकते, मेहनत लगेगी कैलकुलेशन करने में, नेग्लेक्शन नहीं कर सकते, नेग्लेक्शन नहीं करेंगे तो उसको एज इट इज रख के सॉल्व करेंगे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी, सॉल्व करेंगे और अल्फा की वैल्यू आने वाली है ये, और इसी वजह से सवाल जे डबल ई मेंस या नीट के मतलब का हो जाता है, क्योंकि ज़्यादातर बच्चे इसमें अल्फा को नेग्लेक्ट मार के सॉल्व कर देंगे और आंसर हो जाएगा उनका गलत। अल्फा आगे निकल करके, आगे तो पता ही है दो पार्ट में टूट रहा है, तो आई की वैल्यू वन प्लस अल्फा होगी, वन प्लस अल्फा की वैल्यू आपके पास ये रही, इसको जोड़ लिया आपने one point zero six double five आ गया। डेल्टा टी एफ बराबर पूछा था, डेल्टा टी बराबर आई के F into molality, delta T F I मेरे पास ये है, के एफ वन पॉइंट एट सिक्स है, मोलैलिटी हम लोगों ने स्टार्टिंग में निकाली थी, सॉल्व करके आंसर आ गया। ये क्वेश्चन जेई का मेंस के मतलब का और जेई मतलब नीट के मतलब का क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कोई आश्चर्य नहीं होगा अगर एडवांस में भी पूछ लिया जाए तो। आगे चलिए, अगला सवाल उसी से मिलता जुलता, ये फ्लोरो एसिटिक एसिड दे रखा है और फ्लोरो एसिटिक एसिड का जो मोलर मास है वो है 78। तो जो भी डेटा दे रखा 19 ग्राम है, 500 ग्राम वाटर में, सबसे पहले मैंने मोलैलिटी निकाल ली, मोलैलिटी निकाल ली, weight upon molar mass, solvent का वेट इन 2000, सॉल्व करा, मोलैलिटी आ गई मेरे पास 0.5। अब मैं इसको आराम से कहीं भी यूज कर सकता हूँ। तो डेल्टा टी एफ चूंकि इसको पानी में घोल रखा है, ऑब्वियसली बात है टूटेगा, टूटेगा तो एबनॉर्मल कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी होगी, एबनॉर्मल कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी पर अपन यहाँ पर आई लगाते हैं, तो डेल्टा टी एफ बराबर आई इंटू के एफ। आप चाहो तो सीधा यहाँ पर ये रिलेशन आपको मालूम है, ये रिलेशन पूरा पूरा मोलैलिटी का रिलेशन है, दिस इज मोलैलिटी जो कि मैंने ऊपर से निकाली थी, रख करके सॉल्व कर सकते हो और सॉल्व करके यहाँ से आई निकाल सकते हो। आई की वैल्यू आ जाएगी 1.0, मैंने ये वाला वैल्यू पूरी दोबारा यहाँ पर डाल दी ऐसे कैसे, आप चाहो तो इस जगह पर मोलैलिटी रख सकते हो। डेल्टा टी एफ दे रखा है 1, आई मुझे निकालना है, के एफ की वैल्यू 1.86, पूरे का डेटा मेरे पास 0.5 है, आई की वैल्यू आ गई 1.0753। तो आपको पता है अगर ये एसिड है आर सी ओ एच कैसे ब्रेक होता है, पीछे भी ब्रेक करके खुद खा रखा है अभी, बिल्कुल इसी पैटर्न पे ब्रेक होएगा यहाँ पर। इसको जब सॉल्व करोगे तो क्या करना पड़ेगा, इसका आई निकालोगे तो आई कितना आएगा, आई आएगा वन प्लस अल्फा। एग्जैक्टली यहाँ पर भी कैसा आएगा, यहाँ पर ये लिखा हमने वन प्लस अल्फा, आई की वैल्यू कितनी थी, ये थी, इसको यहाँ पर रख दिया, अल्फा आगे निकल करके 0.0753 यानी कि 7.53%।
अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए, दोबारा इसको ब्रेक कर लीजिए। अब आप यहाँ पर देखो अल्फा की वैल्यू 0.0753 साफ दिख रहा है कि अल्फा की वैल्यू बहुत छोटी है। यहाँ पर मैं जो नीचे सी इधर वन माइनस अल्फा है, वैसे तो अगर आप चाहें इस, इस अल्फा को चाहें अगर यहाँ पे तो उसको आप नेग्लेक्ट भी मार सकते थे, कोई बहुत बड़ा काम नहीं था, इसको नेग्लेक्ट मार के सॉल्व कर सकते हैं आप। फिलहाल आप पूरा रख लीजिएगा, यहाँ पर ये 7.53 है तो हमने पूरा रख करके सॉल्व कर रखा, पूरा रख के सॉल्व करके यहाँ पर आंसर निकाल रखा कि ए की value 3.07 ten to the power minus के थ्री यहाँ पर आ गई है। इसके बाद एक क्वेश्चन और यहाँ पर है, वो देख लीजिए, बड़ा सिंपल क्वेश्चन है। वेपर प्रेशर ऑफ वाटर 298 केल्विन पे इतना है, calculate the vapour pressure of water at 293 kelvin same temperature पर अगर 25 ग्राम ग्लूकोज 450 ग्राम पानी में डाल दिया जाए, 25 ग्राम ग्लूकोज की जरा मोल सोच के देखिए कैसे बैठेंगे। 25 ग्राम ग्लूकोज के जब मैं मोल सोचूँगा तो सोच के देखिए 25 को मुझे 180 से डिवाइड करना पड़ेगा, जो कि बहुत कम आने वाले हैं। और अगर आप देखोगे 450 ग्राम वाटर तो 450 को जब मैं 18 से डिवाइड करूँगा तो काफी बड़ी वैल्यू आने वाली है। यहीं से समझ में आ रहा है कि सोल्यूशन डाइल्यूटेड रहने वाला है। और मैं यहाँ पर अब इसमें डाइल्यूटेड के केस में अपन इस वाले फॉर्मूले को इस्तेमाल करते थे। मुझे पी नॉट ए दे रखा है 17.535, पी एस पूछा हुआ है, मैंने डाइल्यूट सोल्यूशन वाला फॉर्मूला लगाया, W B M B W M लिख रखा है यहाँ पर solution is dilute, तो solution is diluted, solution is diluted, तो सोल्यूशन यहाँ पर डाइल्यूटेड है। जैसा डेटा दिया था पूरा का पूरा यहाँ पर प्लेस कर दिया, पी एस के निकल करके आ गए 17.44 एम एम। थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन पे आते हैं तो हेनरी सिंपल क्वेश्चन है। Henry's law constant for the molality of methane in benzene at 298 kelvin is इतना, calculate the solubility of methane in benzene. तो आपने मोल फ्रैक्शन के टर्म्स में निकाल लीजिए। सॉल्युबिलिटी में उसने आपसे कोई इंसिस्ट तो नहीं किया कि आप सॉल्युबिलिटी मुझे मोलैलिटी के टर्म्स में बताइए या मोल फ्रैक्शन के टर्म्स में बताइए या ग्राम पर लीटर में बताइए, ऐसा तो कुछ कहा नहीं। उसने आपसे पूछा सॉल्युबिलिटी बताइए। तो मेरे को जो सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल पढ़ने वाला है वो पढ़ने वाला है मोल फ्रैक्शन में, तो हम इस वाले फॉर्मूले का इस्तेमाल करने वाले हैं। गैस का प्रेशर 760। एक बात का ध्यान रखना चाहिए यहाँ पर सॉल्व करते समय कि जब गैस का प्रेशर आप यूज करते हैं उसकी, उसकी जो यूनिट है, उसकी जो यूनिट है और जो हेनरीज कांस्टेंट है उसकी यूनिट सेम रहनी चाहिए, क्योंकि मोल फ्रैक्शन की तो कोई यूनिट है नहीं, तो दोनों की यूनिट सेम रहनी चाहिए। तो कई बार बच्चे गड़बड़ क्या कर देते हैं कि क्वेश्चन में एटीएम दिया होता है तो एक जगह एटीएम रख देते हैं, एक जगह एमएमएचजी, ये गलती नहीं करनी चाहिए। यहाँ पर एमएमएचजी था, ये भी एमएमएचजी था, सीधा सॉल्व करके हमारे पास आंसर बन गया। छत्तीसवां सवाल, 100 gram of liquid A molar mass 140, तो पहले इसके मोल बना लिए मैंने यहीं पर, मास अपॉन मोलर मास ये रहे, और 1000 ग्राम लिक्विड में डिसॉल्व करा जिसका मोलर मास 180 है, तो मैंने अब यहाँ पर इसके भी मोल बना लिए। कैसे बन जाएँगे, ये रहा यहाँ पर मोल्स ऑफ बी इतने आ गए। अब आप इसको देखेंगे तो आपको पी नॉट बी की वैल्यू दे रखी है पाँच, बड़ा बेकार सा सवाल है, कुछ खास नहीं है। पी नॉट बी दे रखा है 500 टॉर, पी एस दे रखा है 475 टॉर, और आपको बोल रखा है कि पी नॉट ए बताइए कितना होगा और पी ए बताइए कितना होगा। Calculate the vapour pressure of pure liquid A and its vapour pressure, यानी कि ए का ही vapour pressure in the solution.
तो सोल्यूशन के अंदर उसका वेपर प्रेशर पी ए होगा, तो पी नॉट ए और पी ए दोनों निकालने हैं। ये रहा एक्सप्रेशन, सब कुछ तो दे रखा है, पी एस दे रखा है, पी नॉट ए निकालना है, एक्स ए दे रखा है, मोल फ्रैक्शन निकाल लीजिएगा। दोनों के मोल आपके पास आ गए, दोनों का मोल फ्रैक्शन, एक्स ए का मोल फ्रैक्शन उसके mole upon total mole, X B का मोल फ्रैक्शन ए का आ चुका था इतना, तो वन में से घटा लीजिए तो बी का मोल फ्रैक्शन आ जाएगा। रख लीजिए यहाँ पर पी नॉट ए आ गया। फिर आपसे पी ए पूछा था, पी ए क्या होता है, पी ए होता है पी नॉट एक्स ए, तो पी नॉट एक्स ए में आपने वैल्यू रखी, आपका आंसर आ गया। 37 क्वेश्चन ग्राफ ड्राइंग का था, तो ग्राफ ड्राइंग का क्वेश्चन हमने यहाँ नहीं लिया, जो ग्राफ ड्राइंग हम आपको यहाँ पे करके नहीं दिखा सकते थे, वो ग्राफ पेपर पर ड्राइंग होती, इसलिए उसको छोड़ दिया गया है। 38 क्वेश्चन में मिसप्रिंटेड है कुछ कुछ NCERT में, यहाँ पर NCERT ने टॉलवीन लिख दिया जबकि इस जगह पर नेफ्थलीन होना चाहिए, तो ये यहाँ पर नेफ्थलीन है। तो अब आपको कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर पी नॉट बेंजीन दे रखा है क्वेश्चन में, पी नॉट नेफ्थलीन दे रखा है क्वेश्चन में, मोल्स ऑफ बेंजीन बना लीजिए, वेट अपन मोलर मास बता रखा है यहाँ पर कितने ग्राम डिजोल्व कर रखा है, तो 80 ग्राम बेंजीन, तो वेट अपन मोलर मास, तो उसके मोल्स आ गए। नेफ्थलीन के मोल्स बना लीजिए तो weight upon molar mass, naphthalene के 100 ग्राम दे रखे हैं, तो 0.781 आ गया। बस सिंपल, पी एस बराबर P naught benzene X benzene plus P naught naphthalene X naphthalene रख लिया यहाँ पर जो डेटा दे रखा था, चूंकि दोनों के वेपर प्रेशर दे रखे हैं 50.75 711 का, 32.06 दूसरे का, दोनों को सॉल्व करके यहाँ पर पी एस निकल करके आ गया। आपसे वेपर फेज में कंपोजिशन पूछी है, वेपर फेज में कंपोजिशन निकालने के लिए लगाना पड़ता है डाल्टन्स का लॉ। तो डाल्टन्स का लॉ क्या होता है, डाल्टन्स का लॉ होता है P naught B X B बराबर P S into Y B, है ना। कैसे लगता था याद है आपको? ये यहाँ पर लिक्विड फेज है, इधर यहाँ जो वेपर्स इकट्ठी होती हैं, अगर ए का मोल फ्रैक्शन ए वाई ए है, बी का वाई बी, ये, ये वेपर फेज के मोल फ्रैक्शन है, जबकि X A X B liquid phase के मोल फ्रैक्शन होते हैं। तो जब यहां पर अगर आपको निकालना हो, इस जगह पे डाल्टन के अकॉर्डिंग निकालना हो, तो डाल्टन बोलता है कि अगर आपको ए का प्रेशर निकालना हो तो टोटल प्रेशर को उसी के मोल फ्रैक्शन से मल्टीप्लाई कर दीजिए, डाल्टन का स्टाइल है। अगर बी का निकालना हो तो टोटल प्रेशर यानी कि पीएस को उसी के मोल फ्रैक्शन यानी कि वाईबी से मल्टीप्लाई कर दीजिए, उसको वाईबी से मल्टीप्लाई कर दीजिए, वाईबी से मल्टीप्लाई कर दीजिए। वही कर रखा है P naught B X B equal to P S into Y B, सब कुछ तो है मेरे पास, P naught B X B भी मेरे पास है, ये रही वैल्यू, ये वाली ये रख दी हमने यहाँ पर, ये वाली वैल्यू यहाँ से एज इट इज रख दी। पी एस वो भी निकाला था 42.65, वाई भी निकल जाएगा, वो बहुत बड़ा काम नहीं है। इसके बाद आते हैं हम लोग, ये क्वेश्चन जे डबल ई के अंदर आ रखा है, जे डबल ई से पूछ चुकी है और एडवांस की परीक्षा में पूछ चुकी है। पानी के साथ एक गिलास में पानी खुला हुआ रखा हुआ है, तो ऑब्वियस सी बात है पानी और एयर इक्विलिब्रियम में होंगे, लेकिन जिस जगह पर रखा हुआ है उस जगह पर जो प्रेशर है एयर का, वो प्रेशर बता रखा 10 एटीएम, एयर का प्रेशर बता रखा 10 एटीएम।
एयर का प्रेशर बता रखा है दस एटीएम, तो उसके अंदर एयर के अंदर कंपोनेंट में नाइट्रोजन भी है और ऑक्सीजन भी है। 20% ऑक्सीजन है, 79% नाइट्रोजन है। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर मैं नाइट्रोजन का प्रेशर पूछूँ, मैंने बोला 10 एटीएम मेरे पास गैस है, तो 10 एटीएम एयर में से नाइट्रोजन का एटीएम कितना होगा, तो 79% निकालना पड़ेगा, क्योंकि 79% है। 79% निकाला तो 7.9 एटीएम आ गया। O2 का निकाल लीजिए, 10 में इसका 20% कर लीजिए तो 2 एटीएम, यानी कि 10 एटीएम अगर एयर कहीं पर है तो उसमें से 7.9 एटीएम जो है, 7.9 एटीएम तो N2 है और 2.2 एटीएम उसके अंदर O2 है। एमएमएचजी में कन्वर्ट कर लीजिए तो 760 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। एमएमएचजी में क्यों कन्वर्ट किया, क्योंकि मैं लगाने वाला हूँ हेनरीज का लॉ, और हेनरीज लॉ है प्रेशर ऑफ N2 बराबर mole, mole fraction of N2 into Henry's constant of N2। सवाल में आपसे गैस की सॉल्युबिलिटी को पूछा गया है कि N2 और O2 की सॉल्युबिलिटी बताइए कितनी होने वाली है। तो फिर वही मुझे इंसिस्ट तो नहीं किया गया कि आप ग्राम पर लीटर में बताइए, मोल पर लीटर में बताइए। तो ऑफकोर्स मैं फिर मुझे जो सुविधा है, मुझे सुविधा मोल फ्रैक्शन में बताने में, तो मैं अपना आंसर मोल फ्रैक्शन में बताऊँगा। तो आप अगर देखें तो हेनरीज कांस्टेंट दे रखे हैं एमएम में, तो अगर हेनरीज कांस्टेंट एमएम में दे रखे हैं तो ऑब्वियस सी बात है मैं इस प्रेशर को भी फिर एटीएम की जगह एमएम में कन्वर्ट कर लूँ। तो मैंने इसको यहाँ पर एमएम में कन्वर्ट कर लिया, लगा लिया यहाँ पर x2 का मोल फ्रैक्शन निकल करके आ गया। Same pressure of O2 equal to mole fraction of O2 into Henry's constant for O2। Henry's law यही बोलता है प्रेशर बढ़ाने से गैस की सॉल्युबिलिटी बढ़ती है। वैल्यूज डाल दीजिए, इसका हेनरीज कांस्टेंट दे रखा था ये, इसका दे रखा था ये, सॉल्व कर लिया। XO2 की वैल्यू आ गई four point six ten to the power minus के पाँच। मुझे उम्मीद है कि आपको क्लियर हो गया होगा। अब आते हैं 40, 41, दो क्वेश्चंस बचे हुए थे। इस क्वेश्चन में एक्चुअली मैं NCERT को चाहिए था कि इसको हटा देते, इसको हटा करके यहाँ पर अल्फा लिख देते तो ज़्यादा अच्छा रहता। अल्फा बता देते 47% तो ज़्यादा अच्छा रहता। उन्होंने आई बोल करके वैसे ही मजा खराब कर दिया क्वेश्चन का। अल्फा 47% बोलते तो अल्फा 47% बोलते तो इसका मतलब 0.47 हो जाता है, या ऐसा कुछ यहाँ पर अल्फा की कुछ वैल्यू बोलते, 47 तो नहीं आएगा एग्जैक्टली, 47 से तो नहीं आएगा। ये आई की वैल्यू आपको पता है ना, सी ए सी एल टू में क्या काम करेंगे, सी ए सी एल टू में आपको पता है कैल्शियम आयन आएगा, टू सी एल नेगेटिव आएगा, तो I इक्वल टू हो जाएगा वन प्लस, तीन पार्ट्स में टूट रहा है तो वन प्लस टू अल्फा हो जाएगा। तो यहाँ पर इसकी वैल्यू दे रखी है उन्होंने 2.47, तो बेहतर होता है यहाँ पर अल्फा की वैल्यू आपको देते और फिर अल्फा की वैल्यू से आई निकलवाते हैं तो ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन बन जाता। तो उन्होंने यहाँ पर वो ना करके डायरेक्ट I दे दिया आपको, थोड़ा सा क्वेश्चन ईजी हो गया, कुछ रह नहीं गया क्वेश्चन में। पाई बराबर आई सी आर टी लगाएँगे, पाई आपको 0.75 उन्होंने दे रखा है, आई की वैल्यू आपको 2.47 क्वेश्चन में दे दी गई है। डब्ल्यू बी यहाँ पे कंसंट्रेशन है, तो कंसंट्रेशन होती है मोल पर लीटर में लेते हैं, तो लीटर तो ढाई दे रखे हैं सवाल के अंदर, तो लीटर तो नीचे आ गया। मोल होता है weight upon molar mass, C S C L two का मोलर मास ट्रिपल वन होता है। आर टी सॉल्व कर लिया, सॉल्व करके वेट आ गया 3.42। दूसरे क्वेश्चन के अंदर पूरा आई निकलवाया है उन लोगों ने।
Determine the osmotic pressure of solution prepared by dissolving 25 milligram of K2SO4 in 2 litre of water. 25 milligram का मतलब क्या हुआ? 25 मिलीग्राम का मतलब हो गया 25 into ten to power minus के थ्री ग्राम। लगाना वही है, पाई बराबर आई सी आर टी लगाना है, आई निकाल लीजिए। तीन पार्टिकल्स में टूट रहा है तो आई की वैल्यू, आई का फॉर्मूला होता है one plus N minus one into alpha. N का मतलब number of particles obtained after dissociation. तीन पार्टिकल मिल रहे हैं यहाँ पर, तीन रखोगे, ये आ गया वन प्लस टू अल्फा। वैसे डायरेक्ट भी कर सकते हैं, तीन पार्टिकल टूट रहा है तो एक कम अल्फा आता है, तो वन प्लस टू अल्फा आ गया। अल्फा दे रखा था सौ परसेंट बोल रखा है, एज्यूमिंग कंप्लीट आयनाइजेशन देख रहे होंगे आप, तो सौ परसेंट का मतलब अल्फा की वैल्यू वन हो गई, तो सौ परसेंट का मतलब अल्फा की वैल्यू वन यहाँ रख दिया, आई की वैल्यू हो जाएगी थ्री, यानी कि जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी आएगी वो अपने नॉर्मल वैल्यूज में थ्री टाइम्स आने वाली है। पाई बराबर आई सी आर टी, आई तीन है, कंसंट्रेशन मोल पर लीटर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको मोल पर देखो दो लीटर दे रखा हुआ है, यहाँ पर दो लीटर दे रखा है, तो आप यहाँ पे कंसंट्रेशन देखेंगे तो पूरा ये रहा ग्राम, ये रहा इसका यहाँ पर, ये देखो पूरा मोल पर लीटर है, weight upon molar mass divided by volume, mole per litre R T. Solve कर लिया, सॉल्व करके आ गया ये। और इसी के साथ यहाँ पर क्वेश्चंस हो गए सारे के सारे समाप्त। इसमें चार पांच क्वेश्चंस बहुत अच्छे हैं जो मैंने आपको बताया, जो पूछे जा सकते हैं, उनको आप प्रिपेयर कर सकते हैं। मिलते हैं अगले एपिसोड में। नमस्कार।